हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। और ऐसा नहीं है कि आपको स्टार्टिंग के दो वीडियोस देखने के बाद में आपसे कोई भी सब्सक्रिप्शन चार्ज लिया जाए, कोई भी आपको फीस देनी पड़े, बिल्कुल फ्री आपको हर एजुकेशन यहाँ पे मिलती है, चाहे एनटीएसई हो, चाहे ओलंपियाड हो या कोई किसी भी तरह का एग्ज़ाम हो। अच्छा, और आप इसको सब्सक्राइब कीजिए, आप ऐप डाउनलोड कीजिए, चाहे आप वेबसाइट पे जाइए, रजिस्टर कीजिए, कोई आपको चार्ज नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। तो आज जैसा कि आज हम करवाने वाले हैं कक्षा छठवीं Sanskrit में Magnet Brains Test Paper में हमने जो षष्ठा पाठ का आपको पेपर दिया था उसको आपने कितना हल किया, कैसे कर पाए आप हल, उसको हम समझाने वाले हैं। तो देखिए, जैसे कि रुचिरा आप पुस्तक पढ़ रहे हैं तो उसमें आपने पांच पाठ पढ़े और पांच पाठ तक हमने आपको क्या-क्या चीज़ें सिखा दी हैं बताइए। आपके पाठ पढ़ाने में तो तब तो हमने सिखाई ही हैं, लेकिन टेस्ट पेपर भी हल करवाए हैं, उनमें भी हमने आपको सारी चीज़ें रिवाइज करवा दी हैं, पूरी दोहरा दी हैं। तो अब हम उन पांचों चीज़ें जो बताई गई हैं उनको अपन फिर से अब नहीं दोहराएंगे, क्योंकि हमने क्रिया लगाना सीख ली। वहाँ पे देखिए हमने संज्ञा शब्द सीखे, हमने अकारांत आकारांत शब्दों को सीखा। इसके बाद में और हमने क्या बताया, क्रिया लगाना सिखाई आपको, तीनों तरह के पुरुष बताए, वही के जो कर्ता होते हैं, काम करने वाले होते हैं, वो कितने प्रकार के होते हैं। तो आप लास्ट टेस्ट पेपर आप देखोगे तो उनमें ये सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। और शब्द रूपों में भी हमने प्रथमा और द्वितीया इन दोनों चीज़ों को बता दिया कि कर्ता कहीं पे हो रहा होगा, कोई भी शब्द जब काम करने वाला बनेगा तब उसको शब्द रूपों की प्रथमा विभक्ति से दर्शाया जाता है। और जब कोई भी कोई भी शब्द जब वो कर्म बन रहा होता है तब हम द्वितीया विभक्ति का प्रयोग करते हैं। अब इस पाठ में हम जैसे शब्द रूपों की हमने प्रथमा विभक्ति पढ़ ली, द्वितीया पढ़ ली, तो अब तृतीया विभक्ति यानी शब्द रूपों की तीसरी लाइन पे, तो शब्द रूप कौन से, जैसे बालक को आप देखेंगे, बालक की शब्द रूपों की आप टेबल एक बार निकाल के बैठिए सामने, क्या दिख रहा है आपको? दिख रहा है बालक के पहले तो बताइए सब लोगों ने निकाला या नहीं निकाला? आपने बुक निकाल के बैठी, पीछे देखिए बालक के शब्द रूप लिखे हुए हैं, या कोई भी अकारांत कोई भी शब्द रूप दिख रहे हैं आपको, है ना, जिसमें आपको एक ही शब्द के कितने कम से कम चौबीस रूप दिख रहे होंगे संबोधन तक के मिला के, दिख रहे हैं। तो प्रथमा विभक्ति में क्या रूप लिखा है बालक का? बालकः बालकौ बालकाः, ठीक है। द्वितीय विभक्ति में क्या लिखा है? बालकम बालकौ बालकान। और तृतीय विभक्ति में लगा हुआ होगा बालकेन बालकाभ्याम बालकैः। चतुर्थी में बना होगा बालकाय बालकाभ्याम बालकेभ्यः। तो इस पाठ में आप तृतीया और चतुर्थी विभक्ति को पढ़ेंगे। किसको पढ़ेंगे? तृतीया और चतुर्थी विभक्ति को। तो शब्द रूपों में प्रथमा विभक्ति का प्रयोग हमने आपको लास्ट वीडियो में सिखा दिया, एक लास्ट जो पांचों हमने आपको टेस्ट पेपर बताए उनमें सिखा दिया। द्वितीय विभक्ति का भी हमने लास्ट वीडियो में हमने द्वितीय विभक्ति कर्म को भी समझा दिया, यानी जहाँ पे कर्म होता है, कर्ता कौन होता है, काम करने वाला, काम के द्वारा वो जिसको चाहता है सबसे अधिक वो कर्म होता है। यानी मैं समाचार पत्र पढ़ता हूँ, यानी मैं पढ़ने के द्वारा मैं कर्ता हो गया, पढ़ना मेरी क्रिया हो गई, और क्रिया के द्वारा वो किसको चाह रहा है, क्या पढ़ना चाह रहा है, समाचार पत्र। तो मेरा कर्म क्या हो गया, समाचार पत्र हो गया। तो कर्मणि द्वितीया, तो उसको Sanskrit में दर्शाने के लिए हम द्वितीया विभक्ति का प्रयोग कर रहे हैं, ठीक है। अब आते हैं, अब आज जो पढ़ने वाले हैं वो क्या है हमारी तृतीया और चतुर्थी विभक्ति, दो विभक्तियों को आप पढ़ने वाले हैं, ठीक है। इनका क्या अर्थ निकलता है, तो तृतीया विभक्ति में अगर हम बालक के ही रूप ले लें तो तृतीया विभक्ति में यहाँ लिख लेते हैं, यहाँ लिख लेते हैं, ये लिखी है, ऊपर लिख देते हैं, ज्यादा समझ में आ जाएगा। प्रथमा और द्वितीया तो बता ही दिया हमने, है ना। तृतीया पर चल रहे हैं अपन, तृतीया विभक्ति और चतुर्थी विभक्ति, ठीक है। तृतीया विभक्ति में बालक शब्द बनाता है अपना रूप बालकीन। बालक, अभी एक वचन की बात, तृतीया विभक्ति में एक वचन रूप क्या बनता है, बालकेन। द्विवचन में बनता है बालकाभ्याम और बहुवचन में बनता है बालकैः। अभी रुक जाइएगा, हम अर्थ भी बताएंगे तो बिल्कुल सब चीजें स्पष्ट आपकी हो जाएंगी। चतुर्थी विभक्ति में वही बालक शब्द बन जाएगा बालकाय, बालकाभ्याम और बहुवचन में, चतुर्थी विभक्ति के बहुवचन में बालक अपना रूप बनाता है बालकेभ्यः। भाई क्यों अर्थ बदल, क्यों अपने रूप बदल रहा है कभी, ये तो सोचिए। वो इसलिए बदल रहा है कि ये जो विभक्ति है ना, ये जो तृतीया और चतुर्थी, ये विभक्तियां हैं, प्रथमा से लेकर सप्तमी, सात विभक्तियां होती हैं। ये सारी विभक्तियां एक एक कारक को अपने साथ में पकड़ के रखती हैं। किसका क्या कारक क्या होता है? कारक ऐसे शब्द होते हैं जो सीधे क्रिया से अपना संबंध रखते हैं। कारक समझना बहुत जरूरी है, नहीं तो कोई चीजें आपकी, कोई भी चीज आपको दिमाग में नहीं आएंगी। कारक पकड़ना जरूरी है। अब हमने जैसे कि कहा कि कारक का सीधा क्रिया से सीधा डायरेक्ट संबंध होता है, कारक का सीधा क्रिया से डायरेक्ट संबंध होता है, होता है। बोले क्या क्रिया क्या है? क्रिया है काम। जो आप सुबह से उठने से लेकर रात के सोने तक जो भी काम करते हो वो सब क्रियाएं होती हैं, आपकी क्रियाएं होती हैं। अच्छा, क्रिया होगी कब?
जब उसको करने वाला होगा। तो जो काम को करने वाला होगा वो कर्ता हो जाएगा, यानी ये हो गया कारक। जिस शब्द का, जिन शब्दों का क्रिया से सीधा सीधा संबंध है, यानी ये जिसका क्रिया पे कुछ ना कुछ प्रभाव पड़ रहा है, वो हमारे कारक कहलाते हैं। तो पहला क्रिया पर प्रभाव किसका पड़ता है? कर्ता का, क्योंकि कर्ता अगर नहीं होगा तो क्रिया नहीं होगी, ठीक है। तो क्रिया का को करने वाला पहला कारक बनता है हमारा कर्ता। दूसरा क्या होता है? अपनी क्रिया के द्वारा जो जिसको सबसे अधिक चाहता है वो कर्म होता है। तो क्रिया के द्वारा, बोले पढ़ने के द्वारा किसको पढ़ना चाह रहा है? कर्ता क्रिया करने के द्वारा किसको पढ़ना चाह रहा है? बोले रामायण पढ़ना चाह रहा है, भागवत पढ़ना चाह रहा है, बाइबल पढ़ना चाह रहा है, गुरु नानक ग्रंथ पढ़ना चाह रहा है, या फिर हमारा बाइबल पढ़ना चाह रहा है, क्या पढ़, कुरान पढ़ना चाह रहा है। तो जो पढ़ना चाह रहे हो वो कर्म हो गया। क्या हो गया? कर्म। और केवल पढ़ना नहीं, आप कोई भी काम के द्वारा जिस चीज़ को चाहते हो, आप कहीं जाना चाह रहे हो, कहाँ जाना चाह रहे हो, बाजार को जाना चाह रहे हो, विद्यालय को जाना चाह रहे हो, मार्केट जाना चाह रहे हो, मॉल जाना चाह रहे हो, जहाँ नगर जाना चाह रहे हो, भारत जाना चाह रहे हो, विदेश जाना चाह रहे हो, दुनिया में कहीं जाना चाह रहे हो, है ना, वो आपका कर्म हो गया, ठीक है। अब कहा पीने के देखना चाह रहे हो, क्या देखना है? बोले हमें तो टीवी देखना चाह रहे हैं, हम तो चलचित्र देखना चाह रहे हैं, हम तो अपने पुस्तक को देखना चाह रहे हैं, हम तो लड़की को देखना चाह रहे हैं, हम तो लड़के को देखना चाह रहे हैं। जिस चीज को देखना, भाई क्रिया के द्वारा जिसको चाहोगे वो कर्म बनेगा। यानी क्रिया का संबंध हो गया कि नहीं? क्रिया के द्वारा जिसको चाहा वो कर्म हो गया। अब आते हैं हम करण पर। क्रिया को करने में, यानी कर्ता की जो क्रिया करने में सहायक, सहायता करता है वो करण कहलाता है। सहायता, सहायक बन गया क्रिया का, तो कौन हो गया वो? करण। देखिए क्रिया से सीधा सीधा संबंध हो रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो गया? करण, ठीक है। करण क्या, सिंपल सी बात है कि सहायता करने वाला करण हो गया। अब कर्ता की, कर्ता अपनी क्रिया जिसके लिए करता है वो होता है संप्रदान। बोले किसके लिए कर रहा है? बोले गुरु शिक्षा दे रहे हैं, किसके लिए? बोले छात्रों के लिए शिक्षा दे रहे हैं, है ना। छात्रों कहेंगे छात्रों को शिक्षा दे रहे हैं, लेकिन को का भाव नहीं आता है, क्योंकि किसके लिए वो बोल रहे हैं, किसके लिए वो अपने पढ़ने की क्रिया कर रहे हैं, पढ़ाने की क्रिया कर रहे हैं, छात्रों के लिए। माता किसके लिए भोजन बना रही हैं? लड़कों के लिए, बच्चों के लिए बना रही हैं, लड़कियों के लिए बना रही हैं, लड़-, गुरुओं के लिए बना रही हैं, कोई बाहर से मेहमान अतिथि आए हैं तो अतिथि के लिए बना रही हैं। तो जिसके लिए क्रिया हो रही है वो संप्रदान हो गया।
ठीक है। अच्छा, लड़का पढ़ रहा है, किस लिए पढ़ रहा है? ज्ञान के लिए पढ़ रहा है। तो किसके लिए क्रिया कर रहा है वो? जिसके लिए कर रहा है वो संप्रदान कारक होगा। फिर कहेंगे जहां से क्रिया अलग हो, बोले कर्ता की अलग होने की क्रिया जिस स्थान से हो वो अपादान होता है। यानी क्रिया का अलग होना जहां से पाया जाए, जैसे बिल से सांप निकलता है, सांप बिल से निकलता है, यानी सांप बिल से अलग हो रहा है, अलग होने की क्रिया। मैं घर से बाहर जाता हूँ, अब कहाँ घर से बाहर यानी बाहर हो रहे, अलग हो रहे हो। मैं गांव से नगर आता हूँ तो गांव से आप नगर के लिए, मैं नगर से गांव जाता हूँ तो नगर से आप अलग हो रहे हो। तो क्रिया हो रही है ना, जाने की, अलग होने की क्रिया हो रही है, तो जिस स्थान से अलग होने की क्रिया हो रही है वो अपादान कारक होता है। जैसे वृक्ष से फल गिरता है तो वृक्ष तो खड़ा रहा ना, कहाँ से गिरने की क्रिया कहाँ से हुई? वृक्ष से। तो जो स्थिर था, फल तो गिरा, फल तो करता था जो गिरने का काम कर रहा था। बोले घोड़े से बच्चा गिर गया, घोड़े से व्यक्ति गिर गया, तो घोड़ा तो स्थिर था ना, गिरा कौन? व्यक्ति। तो क्रिया करने वाला तो व्यक्ति था, लेकिन जिस स्थान से गिरा वो अपादान कारक हो गया। ठीक है, अब कहते हैं संबंध। अब आते हैं संबंध पे। संबंध ऐसा कारक होता है जो बीच में लिखा हुआ होता है, जिसको Sanskrit में कारक की श्रेणी में रखा ही नहीं, रखा ही नहीं जाता है, क्योंकि इसका क्रिया से कोई लेना देना नहीं होता है। ये तो दो वस्तुओं का आपस में संबंध बताता है, क्रिया से इसका कोई लेना देना नहीं होता। तो जब कारक अगर Sanskrit में पढ़े जाते हैं तो केवल छह कारक माने जाते हैं, संबंध को कारक की श्रेणी में नहीं रखते हैं। संबंध तो हमारा कहाँ बनता है? केवल दो चीजों के आपस में रिश्ता बताना। बोले मेरा घर, यानी मेरा और घर का संबंध हो गया कि ये मेरा घर है। ठीक है, मामा का घर है, बोले मामा और घर, मामा और घर का बीच में संबंध बता दिया कि ये किनका घर है, बोले मामा का घर है। ठीक है, मेरी किताब है, मेरी किताब है ये। बोले लड़के की, लड़के का पेंट है ये, बोले लड़के का पेंट है, लड़के का वस्त्र है। ठीक है ना, तो संबंध को कारक क्रिया से इसका कोई लेना देना नहीं होता, इसलिए इसको कारक में Sanskrit में तो नहीं रखते हैं, हिंदी में जरूर संबंध कारक कह देते हैं। अब कहेंगे, अब आता है अधिकरण, यानी क्रिया का जो आधार बनता है वो, यानी कर्ता जो क्रिया कर रहा है उसका जो आधार बनेगा वो अधिकरण होता है। आधार यानी, यानी जो स्थान, स्थान आधारो अधिकरणम, आधार को अधिकरण कहा जाता है। अधिकरण क्या होता है? स्थान होता है। यानी मैं घर में रहता हूँ तो मैं कर्ता हो गया, रहना मेरी क्रिया हो गई, कहाँ रहता हूँ? घर में, घर मेरा स्थान हो गया, रहने का आधार हो गया। मैं कक्षा में पढ़ता हूँ, कहाँ पढ़ता हूँ? कक्षा में, तो कक्षा क्या हो गई? मेरी आधार हो गई। मैं पक्षी आकाश में उड़ते हैं, पक्षी उड़ने का काम कर रहे हैं, लेकिन उनका आधार क्या है? आकाश, आकाश उनका स्थान हो गया। ठीक है, तो स्थान चीज क्या होती है? हमारी आधार बनती है और अधिकरण, यानी देखिए क्रिया का आधार हो गया कि नहीं। तो ये आपने देखा कि कारक क्या होते हैं? बोले जिनका क्रिया से संबंध होता है वो कारक होते हैं। लेकिन और आपने अभी हमने जितने भी शब्द बोले तो कहीं पे हमने बोला लड़के के लिए, कहीं हमने कहा कि वृक्ष से गिरता है, कहीं हमने कहा आकाश में उड़ता है, सभी में कुछ ना कुछ बोला, तो इनमें कुछ ना कुछ चिन्ह निकले कि नहीं निकले। हमने कहा कि लड़का पढ़ता है, तो बोले कि लड़के ने किताब पढ़ी, किसने पढ़ी? लड़के ने। तो नी का अर्थ इसमें निकला कि नहीं निकला? फिर हमने कहा किसको देखा? बोले लड़की को देखा, तो लड़की के साथ में को लगा हुआ था। बोले किससे गए? अब सहायक बोले मैंने मैंने कलम से पत्र लिखा, मैं साइकिल से विद्यालय गया, मैं साइकिल से विद्यालय गया। जाने की क्रिया मैं कर रहा था, लेकिन से किसमें जोड़ा था? साइकिल में, क्योंकि वो सहायक बन रही थी। तो सहायक ने से और के द्वारा ने हमें ये बताया कि ये हमारा सहायक बन रहा है, जिसमें के लिए अर्थ जुड़ गया। बोले माता ने बच्चे के लिए, बोले जिसके लिए किया जाए काम हो जाता है संप्रदान। बच्चे में क्या जुड़ा था? लड़की में के लिए जुड़ा था। वृक्ष में से जुड़ा था, लेकिन वो कौन सा अलग होने वाला था। संबंध में तो वही काकी की का अर्थ निकलता है या रारी रे लगा हुआ होता है, ये पहचान के लिए बता रहे हैं, ठीक है। और आकाश में, छत पर, या कहें घोड़े पर, या कहें कि जहाँ पे मैं ऊपर लगा होगा वो हमारा अधिकरण। Sanskrit में क्या दर, कैसे दर्शाएं भाई? हिंदी में तो हम पहचान कर लेते हैं, बोले इनमें जो लगा होता है हम कह देते हैं कि इसको ये वाला कारक माना जाता है। लेकिन Sanskrit में इनका क्या काम है? Sanskrit में ये काम है कि जो आप शब्द रूप देखते हो कहाँ से कहाँ तक बने होते हैं, प्रथमा से सप्तमी तक के होते हैं। यानी हर एक कारक के लिए एक विभक्ति बनाई गई है। कर्ता के लिए प्रथमा विभक्ति बनाई गई है, कर्म के लिए द्वितीया विभक्ति बनाई गई है, करण के लिए हमारी तृतीया विभक्ति आती है, संप्रदान के लिए हमारी चतुर्थी विभक्ति आती है, अपादान के लिए हमारी पंचमी विभक्ति आती है, संबंध में षष्ठी लगाई जाती है और अधिकरण में सप्तमी आती है। कौन सी आती है? सप्तमी। अर्थात अब जो आप शब्द रूप याद करोगे, जो आप शब्द रूप याद करते हो तो उसमें आप क्या करोगे? बोले जहां कर्ता बन रहा है वहां हम प्रथमा विभक्ति के रूपों को लिखते हैं, बालकः बालकौ बालकः। अर्थ क्या निकलता है? एक बालक ने, दो बालकों ने, या बहुत सारे बालकों ने, या फिर केवल पहचान करवानी हो तब भी प्रथमा विभक्ति, यानी बालक, दो बालक और बहुत सारे बालक। बोले द्वितीय विभक्ति के जो रूप बनते हैं बालकम बालकौ बालकान, वो क्या रूप बनाते हैं? ये ये नहीं, ये तो गजह की तृतीया विभक्ति, हम अपना आपको याद करवाने की कोशिश कर रहे हैं, आप बालक के रूप निकाल के बैठिए। तो द्वितीय विभक्ति में रूप क्या बना हुआ है? बालकम बालकौ बालकान। अर्थ क्या है? द्वितीय विभक्ति लगी है तो को का अर्थ जुड़ जाएगा उसमें, बालक को, दो बालकों को, बहुत सारे बालकों को। अब तृतीया विभक्ति किसके लिए आती है? करण का। और करण का चिन्ह क्या होता है? सेव के द्वारा। अर्थात जिस शब्द में हमें से और की द्वारा जोड़ना होगा उसके लिए हम तृतीया विभक्ति का प्रयोग करेंगे। तो तृतीया विभक्ति का रूप क्या बनता है बालक का? बालकिन बालकाभ्याम बालकई। तो तृतीया विभक्ति का से और की द्वारा का चिन्ह इसमें जुड़ जाएगा, यानी बालक से या बालक के द्वारा, दो बालकों के द्वारा और बहुत सारे बालकों के द्वारा। चतुर्थी विभक्ति संप्रदान कारक के लिए आती, जिसमें के लिए का अर्थ जुड़ जाता है, तो चतुर्थी विभक्ति के रूप में हम अर्थ जोड़ लेते हैं एक बालक के लिए, दो बालकों के लिए और बहुत सारे बालकों के लिए। तो बालकाय बालकाभ्याम बालकेभ्य। पंचमी जहां पे लग जाती पंचमी बालकात बालकाभ्याम बालकेभ्य, तो बालकात का अर्थ निकलता है बालक से, यानी कोई चीज अलग होगी निश्चित। बालकाभ्याम दो बालकों से अलग हो जाएगी, बालकेभ्य यानी बहुत सारे बालकों से अलग हो जाएगी। षष्ठी विभक्ति बालकस्य, अर्थ निकल आएगा बालक का, बालक की या बालक की। बालकयो दो बालक की, बालका नाम यानी बालकों का। सप्तमी विभक्ति अधिकरण कारक की मैं पर का चिन्ह जुड़ जाएगा, कहेंगे बालके यानी बालक में या बालक पर। केवल बालक में नहीं, जिस शब्द में सप्तमी विभक्ति लगी होगी वो अपने साथ में मैं पर का अर्थ जोड़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे अब ये आपको बात समझ में आई कि जो तृतीया और जो चतुर्थी विभक्ति है वो किस कारक के लिए आती है? करण और संप्रदान, यानी जो कहते हैं जो सहायक बनता है साधक तमम करणम, साधक तर साधक जो होता है यानी कर्ता, काम करने वाला का जो सहायक बनता है वो करण कहलाता है, ठीक है। और संप्रदान बोले जिस जिसके लिए, ध्यान कीजिएगा, ऐसे सोच के याद रखिएगा कि जिसके लिए किया जाए काम या जिसको दिया जाए दान वो होता है संप्रदान। किसी भी वाक्य में अगर किसी के लिए काम किया जा रहा है तो उसमें को आप चतुर्थी विभक्ति में बताएंगे, या जिसको दान दिया जा रहा है वो भी संप्रदान बनेगा, उसमें भी आप चतुर्थी विभक्ति लगाएंगे। समझ गए? तो अब यहाँ पे देखिए कि यहाँ लिखा है बालकः यानी लड़का, क्रीडति खेलता है, सह यानी साथ में, सह का अर्थ क्या होता है? साथ में। लड़का जिसके साथ में खेलता है, किसके साथ में खेलता है? बालकेन, बालकेन या बालकम। तो अब देखिए एक और सूत्र थोड़ा सा आ रहा है, सूत्र के हिसाब से हम आपको समझा देंगे तो वो आपको जीवन भर याद रह जाएगा। ये जो सह लिखा है, अभी हमने क्या कहा, अब हमें एक हिंदी में हमने वाक्य बोला, लड़का लड़के के साथ खेलता है। अभी हमने क्या किया, यहाँ पे लिख दिया लड़के के, ठीक है, या लड़का लड़कों के साथ खेलता है। अब लड़के के साथ खेलता है या लड़कों के साथ खेलता है, अब वो अपने वचन पर डिपेंड करेगा। लेकिन अभी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि लड़के शब्द में के लगा हुआ है, और अगर आप विभक्तियों का भी फिर से अगर ध्यान करोगे तो आप कहोगे का की के तो संबंध में आता है, षष्ठी में आता है ना, तो बालक का रूप किसमें, तृतीया में तो यहाँ पे है ही नहीं है, तो अर्थात एक भी नहीं है क्या?
एक भी नहीं है क्या? तो यहाँ पे तो क्या बन जाना चाहिए? बोले काकी के का अर्थ निकल रहा है तो षष्ठी लगा दो, यानी बालक का षष्ठी विभक्ति का वचन लगा दो तो बालकस्य लिख दो। आप कहोगे निश्चित कोई गलती हुई है इसलिए यहाँ पे ऑप्शन दिया ही नहीं है, गलती नहीं हुई है। सूत्र हमारा ये काम हमसे करवा रहा है। यहाँ लिखा हुआ है कि लड़के के के होने पर भी इसमें तृतीया लग रही है। क्यों? ये एक जो हमारे पास एक अव्यय लिखा हुआ था ना, सह, सह का अर्थ होता है साथ, सह का अर्थ क्या होता है? साथ। तो सूत्र एक हमारे Sanskrit में होता है सहार्थे तृतीया। क्या होता है? सहार्थे तृतीया, यानी सह के अर्थ में आपको तृतीया विभक्ति लगानी है। यानी जिन जिस किसी शब्द में काकी के लगा हुआ हो लेकिन उसके बाद में अगर ये साथ शब्द लिखा हुआ हो, सह साकम सार्धम तो लगा हुआ हो, तो समझ जाना उस शब्द में आपको षष्ठी का आपको चिन्ह दिखते हुए भी आपको तृतीया लगानी है सहार्थे तृतीया सूत्र से। ठीक है, अर्थात बालक में षष्ठी ना लगा के हम उसके तृतीया विभक्ति का रूप लगाएंगे, हो जाएगा बालकेन, और ना उसमें पूरा होता है ना कि आधा, तो हमारा रूप बनेगा बालकेन। ठीक है भैया, रुकिएगा। चलिए तो अब हम देखते हैं अब अपना दूसरा प्रश्न लिखा है गजाह सह चलंती। समझ में आ गया, सहार्थे तृतीया, यानी अब ये गजाह यानी बहुत सारे हाथी, एक बात नहीं आ रही, बहुवचन का रूप आ रहा है। गजाह चलंती, गज चलते हैं, किसके साथ चलते हैं? सह यानी साथ चलते हैं, किसके साथ चलते हैं? गजे भी ही, गजाह या गजैह। अब देखिए सह है यानी सहार्थे तृतीया ने कहा कि इसके अर्थ में आपको तृतीया विभक्ति लगानी है, सहार्थे तृतीया से। तो अब यहाँ पे गज शब्द में तृतीया आपको ढूंढनी है। तो गज एक कैसा शब्द होता है? अकारांत शब्द होता है। लता शब्द आकारांत होता है और गज होता है अकारांत शब्द। अकारांत शब्द तृतीया विभक्ति में जो रूप बनते हैं वो बनते हैं गजेन, गजाभ्याम या रामेण, रामाभ्याम, रामैः, बालकेन, बालकाभ्याम, बालकैः, ये तो यहाँ हो जाएगा गजैः। ठीक है, फलेन, फलाभ्याम, फलैः। अब आप कहोगे फल के भी क्या तृतीया से के पुरुष पुल्लिंग जैसे बनते हैं? हाँ, प्रथमा द्वितीया छोड़ दो तो फिर तृतीया से सप्तमी तक के अकारांत चाहे नपुंसकलिंग हो या पुल्लिंग, दोनों के समान रूप बनते हैं। लेकिन लता के अलग बनते हैं क्योंकि ये आकारांत है, स्त्रीलिंग है, इसके लिए इसका रूप बनता है लतया, लताभ्याम और लताभिः।
तो आपको लगेगा इसमें आप दो तरह से देखिए, आकारांत शब्द होता, बड़िया की मात्रा से अंत हो रहा होता, ये गज शब्द अगर देखिए इसका सब चीजें हटा दो तो मूल रूप क्या बन रहा है, इधर से हटाओ तो मूल शब्द कैसा बन रहा है, गज, गज मतलब हाथी, सब चीजें हटा दो तो गज दिख रहा है आपको, मूल शब्द पहचानिए, मूल शब्द कैसा है, अकारांत है, तो बालक जैसे रूप बनेंगे। और सह के अर्थ में तृतीया लगानी है तो हम लता जैसे नहीं लगाएंगे क्योंकि भी ही जो आता है वो किस में आता है, स्त्रीलिंगवाची शब्द में आता है, लता भी ही। अच्छा, फिर गुरु शब्द में देखेंगे और आप दुनिया के और भी शब्द रूपों में देखोगे तो तृतीया विभक्ति बहुवचन में भी शब्द आता है, लेकिन अकारांत शब्दों में कभी भी भी ही नहीं आता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे गजे भी ही हमारा गलत हो गया। फिर कहा गजाह, तो बोले ये प्रथमा विभक्ति में तो बनता है गजह गजऊ गजाह, लेकिन तृतीया में नहीं बनता। तो तृतीया में क्या बनता है, गजेन गजाभ्याम गजैः, जैसे बालकेन बालकाभ्याम बालकैः बनता है। तो यहाँ पे जो हमारा रूप बनेगा वो सही रूप बनेगा गजैः सह, यानी गज हाथी, हाथियों के साथ चलते हैं। छात्राः सह पठन्ति, छात्र साथ पढ़ते हैं, किसके साथ पढ़ते हैं, छात्रे भी छात्रा भी या छात्राः। तो देखिए यहाँ पे छात्र शब्द, ध्यान कीजिए, छात्र शब्द अगर अकारांत है, यानी अगर यहाँ पे लड़के वाले छात्र की बात हो रही है, तब उसका तृतीया विभक्ति बहुवचन में रूप बनेगा छात्रैः, क्योंकि बालक जैसा रूप बन रहा है उसका, ठीक है। और अगर स्त्रीलिंग छात्रा है, वो मूल रूप है छात्रा यानी लड़की है कोई पढ़ने वाली, तब उसका रूप बनेगा छात्रा भी। तो तब भी सिर्फ भी ही जुड़ेगा, एक ही मात्रा तो फिर भी नहीं आएगी, नहीं आएगी ना। तो सही रूप क्या बनेगा, छात्रा भी। अगर यहाँ पे लड़कों की बात हो रही होती, लड़कों वाले, लड़के वाले लड़कों की बात हो रही होती कि छात्रा यानी छात्र लड़के वाले छात्रों के साथ पढ़ते हैं, तो कहते छात्राः छात्रैः सह पठन्ति। और अगर लड़कियों की बात हो रही होगी तो आएगा छात्राः छात्रा भी सह पठन्ति। तो यहाँ आप लिख देंगे छात्रा भी, ठीक है। आगे लिखा अहम मैं यच्छामि प्रदान करता हूं। तो ये तृतीया विभक्ति का एक सूत्र भी आज इसमें, मतलब आप ये मान लीजिए आपको एक सूत्र भी पढ़ा दिया गया साथ साथ में सहार्थी तृतीया का, ठीक है। मतलब बिना सूत्र के अपने मन से नहीं है कि हमें सही लग रहा था इसलिए तृतीया लगा दी, नहीं, सूत्र ने कहा कि सहार्थी तृतीया सह के साथ में तृतीया आप लगाना, ठीक है ना। कभी भी आप जब अगर आप अपना वो लगा रहे हो, क्या वाक्य बना रहे हो और कहें कि राम सीता के साथ वन जाती हैं, तो यहां लिखा है राम सीता सॉरी राम सीता के साथ जाते हैं, सीता के या सीता राम के साथ जाती हैं, तो जिसके साथ में के के साथ बाद जहां पे साथ लगा हुआ हो तो उस के में आपको क्या करना है, तृतीया लगानी है। तो राम सीता के साथ जाते हैं तो हम कहेंगे राम जाने का काम कर रहे हैं तो प्रथमा विभक्ति। लेकिन यहाँ पे सहार्थे तृतीया सूत्र कहेगा कि सह के साथ में जो काकी के है तो षष्ठी ना लगा के हम सीता में तृतीया लगाएंगे। हम लिखेंगे राम सीतया सह गच्छति, यानी जाते हैं। या गए कहना था तो फिर भूतकाल की क्रिया कह देंगे, कह देंगे अगच्छत, गए। कहाँ गए? वन को गए, तो वन क्या हो गया? कर्म, तो कहेंगे वनम अगच्छत। सीत राम सीतया सह वनम अगच्छत, राम सीता के साथ वन गए। ठीक है ना। तो क्रियाएं अभी तो अब हमने आपको वैसे तो बहुत सारे ट्रांसलेशन दिखाए हैं, उसमें भी ये चीज़ें बताई हैं, लेकिन ये सूत्र हमने बता दिया हमें, तो हमने सब में क्या किया, तृतीया लगा दी। लेकिन अब एक और सूत्र आने वाला है, ये तो तृतीया विभक्ति का एक सूत्र हो गया, एक इसमें आपको चतुर्थी का भी एक सूत्र बताया जाने वाला है। वो कौन सा सूत्र है? दानार्थे चतुर्थी, यानी दान के अर्थ में चतुर्थी विभक्ति लगाई जाती है, यानी जिसको दिया जाए दान या जिसके लिए किया जाए काम, तो जिसको दिया जाए दान। तो जैसे हमने कहा कि राजा ने, हिंदी में लिख के बता रहे हैं जैसे जल्दी समझ में आ जाएगा, राजा ने प्रजा को धन दिया। ठीक है, अब आप कहोगे मैंने मैंने भिखारी को भिखारी को कपड़े दिए। ठीक है, शिक्षक ने शिक्षक ने शिक्षक ने छात्रों को विद्या दी, या शिक्षक छात्रों को विद्या देते हैं। ठीक है, मतलब कोई भी देने की बात आ रही है, देते हैं। अब यहाँ सूत्र देखिए क्या गड़बड़ करवाने वाला है। चतुर्थी विभक्ति संप्रदान कारक के लिए होती है, जिसका संप्रदान का चिन्ह होता है के लिए, अर्थात जहां चतुर्थी विभक्ति लगेगी वहां के लिए का अर्थ निकलेगा निकलेगा। लेकिन यहाँ एक देखिए क्या गड़बड़ हो रही है, यहाँ ये गड़बड़ हो रही है कि यहाँ कह रहे हैं राजा ने, कर्म हो गया, कर्ता हो गया, क्योंकि राजा देने का काम कर रहा है, कर्ता हो गया ये। फिर कहा धन दिया, दे, देना उसकी क्या हो गई, क्रिया हो गई।
ठीक है, देने की क्रिया है इसीलिए इसने ये सारी गड़बड़ करवाई। देने की क्रिया नहीं होती तो तो आप कुछ भी कर सकते थे। क्रिया कौन सी हुई? देने की। देने के द्वारा क्या देना चाहे? धन को देना चाहा, तो धन धन को देना चाहा तो वो क्या हो गया? उसका कर्म हो गया। लेकिन किसको दिया उसने? प्रजा को। अब प्रजा शब्द में लगा है को, तो आप मन में सोच सकते हैं, आपको मन में लगेगा कि, और हमें भी लगता था जब हम आपके, जब तक हमें ये, हमें हमारे शिक्षक ने हमारे डाउट क्लियर नहीं करे तब तक हमें भी ये समस्या बनी रही कि यहाँ पे को का अर्थ निकल रहा है फिर भी चतुर्थी क्यों लगाई जा रही है। तो वो तो ईश्वर की कृपा होती है, जब अच्छे शिक्षक मिल जाते हैं तो ये चीज़ें समस्या आती नहीं है। लेकिन हमारा डाउट क्लियर हुआ कब? जब हम अपने पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ रहे थे, जब वो शिक्षक मिले उनने हमें व्याकरण बताई। शुक्ला सर हैं, जहाँ पे भी हूँ डबरा में, हम धन्यवाद देते हैं आपको कि आपकी सिखाई हुई चीज़ हम बच्चों को सिखा रहे हैं, ठीक है ना। तो उन्होंने जो चीज़ सिखाई वही हमने कहा हमें तो इतने दिनों बाद कोई मिले जिन्होंने हमें ये चीज़ें बताई, लेकिन आपको छठवीं से ही ये चीज़ें आपको पता हो तो आपको आगे कभी समस्या नहीं आएगी, है ना। तो यहाँ क्या समस्या दिख रही है? बोले प्रजा शब्द दिख रही है कि प्रजा में को लगाना चाहिए, को लगा हुआ है अर्थात इसमें तो को चिन्ह किसका कारक का होता है? कर्ता नहीं, कर्म को। कर्म का चिन्ह को होता है और कर्मणि द्वितीया, यानी प्रजा में हमें द्वितीया विभक्ति लगानी है, लगानी चाहिए। लेकिन दानार्थी चतुर्थी सूत्र ने क्या कह दिया कि जिसको दिया जाए दान, यानी जिसमें को लगा हुआ हो और उसी को दान दिया जा रहा हो, उसको बना दीजिए संप्रदान, और संप्रदान चतुर्थी, यानी जिसको दिया जाए, बोले धन दिया जाए, बोले किसको दिया जा रहा है? प्रजा को दिया जा रहा है। और दान भी ऐसा कि जो छुड़ा नहीं लिया जाए बाद में, दे दिया तो दे दिया, दान का अर्थ ही वही होता है। देना भी दो तरह से होता है, एक जैसे धोबी को कपड़े अपन प्रेस के लिए देते हैं, वो अपन उससे वापस लेते हैं। ये नहीं है कि भाई ये प्रेस कर लाओ और फिर ले जाओ, इन्हें लौटा के नहीं लाना, तो ऐसा वो तो अपन दान तो देते नहीं है। हाँ, दूसरे अपने कुछ कपड़े अगर नहीं होते उपयोगी तो वो दे देते हैं, लेकिन ऐसा तो नहीं कि धोबी को कपड़े दिए तो चले ही गए, लौट के नहीं आने हैं, लौट के आने हैं वो, तो वो दान उसमें चतुर्थी नहीं आएगी, उस धोबी में चतुर्थी विभक्ति नहीं लगाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर भिखारी को दान दिया है तो ऐसा नहीं है कि आपने दे दिया और दो बार एक दिन बाद जाओ लाओ हमारे पैसे दो वापस ले लो, नहीं। तो जिसको दिया जाए ऐसा दान जो वापस ना आए वो हो जाता है संप्रदान। तो यहाँ पे धन किसको दिया जा रहा है? प्रजा को दिया जा रहा है, तो को होते हुए भी उसमें द्वितीया नहीं लगाई जाएगी, यानी प्रजाम शब्द नहीं बनेगा। द्वितीया विभक्ति अगर लगेगी तो प्रजा बन जाएगा, प्रजाम नहीं बनेगा, प्रजा यही बनाएंगे, उसको चतुर्थी विभक्ति लगाएंगे। बोले चतुर्थी विभक्ति में प्रजा यही क्यों आप कह रहे हो? क्योंकि प्रजा जो शब्द है वो आकारांत शब्द है। अकारांत शब्द चतुर्थी विभक्ति में अपना रूप बनाते हैं। अकारांत पुल्लिंग की बात कर रहे हैं, अकारांत शब्द बनाते हैं, बालक बनाता है, चलिए राम को बना देते हैं, रामाय रामाभ्याम और रामेभ्य, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे हम, ये हमने पुल्लिंग वाला अकारांत का बना दिया। स्त्रीलिंग में, स्त्रीलिंग वाले चतुर्थी विभक्ति में क्या रूप बनाते हैं, जैसे लता स्त्रीलिंग हो गई तो लता बनेगी लता यही चतुर्थी में, लताभ्याम और लतेभ्य, ठीक है, लताभ्य, ठीक है। तो यहाँ पे प्रजा को आप लिख देंगे, अगर प्रजा एक है, एक वचन के लिए लिखना है तो आप प्रजा को प्रजा यही बनाएंगे। प्रजा में अगर द्विवचन का भाव आ रहा है तो प्रजाभ्याम लिखेंगे, लेकिन अगर प्रजा में अगर बहुवचन का भाव है तो प्रजा तो एक नहीं बहुत सारी होती है, तो हो जाएगा प्रजाभ्यः, ठीक है। तो अब हम चतुर्थी विभक्ति इसमें लगाएंगे, एक के लिए है तो प्रजा यही लिखेंगे, समझ गए। अब ऐसे ही देखिए छात्रों को लिखा हुआ है, शिक्षक देते हैं, शिक्षक कर्ता हो गए, देना उनकी क्रिया हो गई, किसको दे रहे हैं, बोले विद्या दे रहे हैं, विद्या कर्म हो गया। लेकिन छात्रों को, को होते हुए भी दानार्थी चतुर्थी कहेगी कि छात्रों शब्द में आप छात्र अगर कौन है, लड़की है, तो आप कहेंगे छात्रेभ्यः, और अगर लड़कियां हैं तो आप कहेंगे छात्राभ्यः, चतुर्थी विभक्ति लगा देंगे। ऐसे ही मैंने भिखारी को, तो भिक्षुक, एक भिखारी को दे रहे हो तो भिक्षुक क किससे अंत हो रहा है, अकारांत शब्द हो रहा है, तो आप कहेंगे भिक्षुकाय। दो भिखारियों को दे रहे हो तो भिक्षुकाभ्याम, बहुत सारों को दे रहे हो आप, बहुत सारे भिखारियों को धन दे रहे हो तो आप कहेंगे भिक्षुकेभ्यः। समझ गए। तो जहां पे देने की बात आ रही होगी वहां पे आपको चतुर्थी विभक्ति लगानी है। तो यहाँ क्या लिखा है, अहम अन्नम यच्छामि, मैं अन्न को यच्छामि देता हूँ। अच्छा, देने की क्रियाएं दो होती हैं, एक होती है दा धातु, दा धातु से का अर्थ होता है देना, और एक यच्छ धातु भी होती है जिसका अर्थ भी होता है प्रदान करना या देना, ठीक है। अर्थात अगर आपको किसी वाक्य में दा धातु या यच्छ धातु दिख जाए तो उसके साथ में जिसको प्रदान की जा रही होगी कोई भी चीज, उसमें आप चतुर्थी लगाएंगे। तो कहा अहम अन्नम यच्छामि, मैं अन्न को देता हूँ, किसको, याचकम, याचक को। अब द्वितीय विभक्ति है, अर्थ तो ये को का बता रहा है लेकिन नहीं आएगा। याचकेन, याचक के द्वारा नहीं आएगा तृतीया विभक्ति वाला, कौन सा आएगा, चतुर्थी विभक्ति, याचकाय। क्योंकि दानार्थी चतुर्थी ने कहा कि जिसको प्रदान किया जा रहा है उसमें आपको चतुर्थी ही लगानी है, द्वितीया नहीं लगाएंगे, भले ही को का अर्थ निकल रहा हो। समझ गए। तो ये इस प्रकार से एक सूत्र ही हो गया। और एक और सूत्र बता देते हैं इसमें, क्योंकि यहाँ ये जो नमः शब्द आया है इसने भी यहाँ पे परिवर्तन किया। जैसे हम कहते हैं शिव को नमस्कार है, शिव को नमस्कार है, शिव को नमस्कार है। कहें गणेश को नमस्कार है। फिर कहेंगे गुरु को नमस्कार है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिखा? शिव को नमस्कार है। अब शिव शब्द में को लगा है, गणेश शब्द में को लगा है, गुरु शब्द में को लगा है, अर्थात तो को के हिसाब से तो द्वितीय विभक्ति लगा दो, है ना। शिवम नमः लिखो, लेकिन शिवम नमः कहते हैं या शिवाय नमः कहते हैं? बताइए। गणेशम नमः कहते हैं या गणेशाय नमः कहते हैं? बताइए। गुरुम नमः कहते हैं या गुरुवे नमः कहते हैं? क्या कहते हैं? ओम नमः शिवाय, गणेशाय नमः, गुरुवे नमः, विष्णवे नमः। क्यों क्यों को का अर्थ होते हुए भी चतुर्थी लगाई गई? बताइए। शिव में चतुर्थी शिवाय क्यों कहा गया? गणेश में गणेशम ना कह के गणेशाय क्यों कहा गया? सूत्र ने कहा। सूत्र कौन सा है? नमः स्वस्ति स्वधा अलम वषट योगे चतुर्थी। सूत्र पढ़िएगा, हमने बनाई है कारक की जो वीडियो बनाए हैं, चतुर्थी विभक्ति पढ़िए, कारक का संप्रदान कारक पढ़िए, चतुर्थी विभक्ति पढ़िए, उसमें हमने सब चीजें बताई हैं, बहुत सूत्र बताए हैं। क्यों, क्या को का अर्थ हो रहा है, कहीं का का अर्थ निकल रहा है, फिर भी चतुर्थी लग गई, क्यों? सूत्र ने बोला, उसने कहा कि नमः शब्द जहां आ जाए, स्वस्ति शब्द जहां आ जाए, स्वधा शब्द आ जाए, हमारा स्वाहा शब्द जहां आ जाए, कहते हैं ना स्वाहा, स्वाहा लगाते हैं, बोले स्वाहा किसको, बोले किसको दे रहे हैं, बोले अग्नि, अग्नि, अग्नि शब्द कहते हैं ना, अग्निवे स्वाहा है, तो अग्नि के में हम चतुर्थी क्यों लगा रहे हैं? क्योंकि नमः स्वस्ति स्वधा अलम वषट योगी, इन शब्दों के योग में आपको चतुर्थी लगानी है। विष्णवे स्वाहा कहते हैं, विष्णु को आहुति प्रदान कर रहे हैं। तो को कह रहे हैं, को का अर्थ आ रहा है, लेकिन फिर भी चतुर्थी आ रही है, क्योंकि सूत्र ने हमसे कहा है। तो यहाँ लिखा है सा वदति, वह कहती है नमः, कि नमस्कार है, किसको है? गणेश को नमस्कार है, गणेश के लिए नमस्कार है या गणेश नमस्कार है। बोले भले ही यहाँ के, का, के लिए का अर्थ निकल रहा है, लेकिन लिखेंगे तो गणेश आई। बोले क्यों लिखेंगे गणेश आए, बताइए क्यों लगेंगे? बोले क्योंकि नमः स्वस्ति स्वधा सूत्र हमसे कह रहा है। यहाँ पे चाहो तो लिख लीजिए, नहीं तो आप चतुर्थी आप देख लीजिए वीडियो कारक वाला, चतुर संप्रदान कारक का वीडियो देखेंगे, चतुर्थी विभक्ति वाला वीडियो देखेंगे, उसमें हमने बताया है कि नमः स्वस्ति यानी कल्याण हो, कहते हैं ना आपका कल्याण हो। अब आप में का लगा हुआ है, का क्या होते हुए भी चतुर्थी लगा रहे हैं। नमः स्वस्ति स्वधा स्वाहा अलम वषट योगे चतुर्थी, इनके योग में आपको चतुर्थी विभक्ति लगानी होती है। सूत्र कहता है, हम नहीं कह रहे हैं। महर्षि पाणिनि जी जो कह गए हैं, महर्षि पाणिनि कौन? जिनने Sanskrit व्याकरण की रचना की, उनने कहा है सो हम लगा रहे हैं, ठीक है ना। तो ये इस तरह से ये हमारे आपके इधर उत्तर लिख दिए गए हैं, हमने पहले ही समझा दिया आपको, ठीक है। आगे देख लेते हैं, अब आगे क्या लिखा हुआ है देखते हैं। पहले उत्तर हम नहीं लिखेंगे, पहले आपको समझाएंगे, नहीं तो आप देख के तुरंत उत्तर उत्तर लिख लेंगे। त्वम मित्रैः सह, तुम मित्रों के साथ। अब यहाँ क्रिया लगानी है, बताइए क्या आएगी? क्रिया लगानी है तो हम क्या देखते हैं? कर्ता को पहचानते हैं। तो कर्ता कौन होता है? जिसमें प्रथमा विभक्ति लगी होती है। मित्रई में तो तृतीया है, सह क्या है? ये तो अव्यय शब्द है, साथ का अर्थ बता रहा है। त्वम कौन सा है? प्रथमा विभक्ति वाला है। तो ये कौन है बताइए? त्वम मध्यम, अहम उत्तम त्वम मध्यम, मैं उत्तम तुम मध्यम, ध्यान रखिए, अहम उत्तम त्वम मध्यम और बाकी सब प्रथम। तो त्वम में हम मध्यम पुरुष की क्रिया लगाएंगे, तो क्रिया क्या लगाई जाती है? सी थ थ। तो सी आएगी क्या? थ आएगी या थ आएगी? बोले एक वचन के लिए सी, द्विवचन के लिए थ, बहुवचन के लिए थ। तो क्या आएगा बताइए? त्वम एक वचन है, द्वि है या बहुवचन है? तो बोले त्वम है एक वचन। युवाम, तुम दोनों को कहते हैं युवाम और तुम सबको कहते हैं यूयम। तो त्वम क्या हुआ? एक वचन। तो क्रिया आएगी हमारी क्रीडसी। क्या आ जाएगी? क्रीडसी। युवाम होता तो क्रीडथ कहते, यूयम होता तो क्रीडथ कहते, ठीक है। वृक्षे खगौ, वृक्ष पर खगौ जो पक्षी हैं, और दो पक्षी। अब क्यों हमने दो पक्षी बोला? क्योंकि खग शब्द में प्रथमा का द्विवचन लगा है। खगह खगौ खगाह द्विवचन लगा है, तो क्रिया कौन सी आएगी? द्विवचन वाली। कूजति कूजतः कूजंती, तो क्रिया आ जाएगी कूजति कूजतः, क्योंकि खग कैसे हैं? दो हैं। खगह कूजति होता, खगौ कूजतः और खगाह कूजंती लगाते, ठीक है। बालकाह गजम, बालक गज को क्या करता है? पश्यति। एक बालक है तो पश्यति आता, बालकः होता तो पश्यति लगाते, बालकौ होता तो पश्यतः लगाते, लेकिन बहुवचन है इसलिए लगाएंगे पश्यन्ति। तो हमारा हो जाएगा बालकाः गजम पश्यन्ति। आवाम भोजनम, अहम आवाम वयम उत्तम, अहम आवाम वयम उत्तम, त्वम युवाम यूयम मध्यम। तो आवाम कहाँ आया? उत्तम पुरुष में। तो अहम एक वचन और आवाम यानी हम दोनों, उत्तम पुरुष द्विवचन की क्रिया आएगी। तो उत्तम पुरुष की क्रिया में क्या लगाया जाता है? एक वचन के लिए आमी आवह आमह, तो द्विवचन के लिए क्या आएगा? आवह खादावह।
ठीक है, आगे देखिए, यूयम ग्रहम त्वम युवाम यूयम, मध्यम पुरुष का बहुवचन का कर्ता, तुम क्रिया भी मध्यम पुरुष बहुवचन की आएगी। सी थ ह थ, थ ऐसा जिसमें विसर्ग ना हो तो हो जाएगा गच्छत। ठीक है, ये हो गए आपके उत्तर, समझ गए। अब देखिए, उचित विकल्पम चित्वा एक पदेन प्रश्नान उत्तरत। उच्च, उचित विकल्पों को चुनकर आपको एक पद के द्वारा प्रश्न के उत्तर देने हैं। तो प्रश्न के उत्तर देना हमने आपको लास्ट वीडियो में सिखाया है, आपका जो पांचवा पाठ है उसमें बताया है। षष्ठा पाठ एक और बार बताए देते हैं। ध्यान रखिएगा कि हम किसी भी प्रश्न का उत्तर उस प्रश्नवाचक शब्द से पूछकर हम तुरंत ढूंढ सकती हैं। कैसे? हम प्रश्नवाचक शब्द की विभक्ति को पहचान लें। जैसे बालकेन लिखा हुआ हो तो अब आप अर्थ समझ पाएंगे, उसमें विभक्ति पहचान पाएंगे, आप कहेंगे बालकेन तृतीया विभक्ति में आता है। तो ऐसे ही अगर बालक को हटा दें तो बचता है केन, जो किम का तृतीया विभक्ति का रूप होता है। तो हम अगर उस केन की विभक्ति को पहचान लें कि केन में तृतीया है तो उत्तर हमें तुरंत मिल जाएगा कि अगर केन में तृतीया विभक्ति एक वचन है तो उत्तर में भी तृतीया विभक्ति एक वचन ही मिलेगी हमें। तो यहाँ देखिए लिखा है जनाह यानी लोग, नौका भी नौका से किम कुर्वन्ति क्या कर रहे हैं। किम कुर्वन्ति, अब किम कहाँ आता है शब्द रूपों में? किम के शब्द रूप हमने लास्ट वीडियो में आपसे बोला था, आपको जब पांचवा पाठ पढ़ा रहे थे तब बोला था कि किम के शब्द रूप याद कर लीजिए। बालक जैसे ही बिल्कुल किम के बनते हैं पुल्लिंग के, बालिका जैसे स्त्रीलिंग के बनते हैं और फल जैसे हमारे किम के नपुंसक लिंग के बनते हैं। कोई समस्या ही नहीं है, याद करने का कभी वीडियो देख लीजिए तो याद हो जाएंगे, अर्थ समझा दिया है उनमें हमने। तो किम कहाँ आता है? प्रथमा और द्वितीया में। किम के कानी, किम के कानी, नपुंसकलिंग शब्द लगा हुआ है, यानी प्रथमा विभक्ति या द्वितीया होनी चाहिए। रूप प्रथमा और द्वितीया का नपुंसकलिंग का कैसा बनता है? फलम फले फलानी, फलम फले फलानी। तो किम के स्थान पे जैसे फलम और फलम का प्रयोग होगा तो यहाँ पे भी हमारे पास फलम जैसा ही रूप आएगा। तो जनाह यानी जन, नौका भी ही नौकाओं के द्वारा, देखिए नौका यानी नाव भी ही लगा है, के द्वारा बोल दिया हमने, क्यों? क्योंकि तृतीया विभक्ति लगी थी। लोग यानी जन नौकाओं के द्वारा क्या करते हैं? पर्यटनम, पर्यटन करते हैं। बालू का गृहम, रेत के घर बनाते हैं, या जल विहारम, जल विहार करते हैं। बताइए, पर्यटन करते हैं, घूमते हैं, बालुओं का गृह बनाते हैं या जल विहार करते हैं? कहेंगे जल विहारम। तो देखिए किम जैसा जल विहारम हमें मिला कि नहीं मिला? फलम जैसा रूप मिला ना।
विभक्ति पहचान के अर्थ ढूंढिए। के बालुका गृहम प्रवाहयंती, कौन बालुका के घर को प्रवाहित कर देती हैं या कर देते हैं? तो ये के शब्द हमसे कह रहा है, किम के शब्द रूपों में जाइए अगर आपने एक के पास लिखे हुए हैं तो, नहीं लिखे तो आज लिख लीजिए और फिर हमारा ये वीडियो फिर से प्ले करके देखना, आपको समझ में आ जाएगा कि जो के है प्रथमा विभक्ति बहुवचन में लगाई जाती है। किम का पुल्लिंग के अगर आप रूप देखेंगे तो प्रथमा विभक्ति बहुवचन में रूप बनता है के। तो ये हमसे कह रहा है कि जो उत्तर आने वाला है उसमें प्रथमा विभक्ति बहुवचन लगा होगा, तो के, और वो भी कैसा, पुल्लिंग वाला। तो कौन बालुका ग्रह को प्रवाहित कर देती हैं, बहा ले जा रही हैं, कौन बहा ले जाती हैं बताइए? तो कहेंगे जनाह, व्यक्ति बहा ले जा रहे हैं, बालकाह बच्चे बहा ले जा रहे हैं, या तरंगाह या तरंग बह रहा है। तरंग यानी लहरें, लहरें, लहर जो आती है ना उनको तरंग कहते हैं। तो समुद्र की तरंगें बहा के ले जा रही हैं, जन बहा ले जा रहे हैं या बालकाह, तो उत्तर आएगा हमारा तरंगाह। तरंगें जो है समुद्र की वो बालू को के घर को बहा ले जाती हैं। तो देखिए के के स्थान पे आया कि नहीं आया उत्तर प्रथमा विभक्ति बहुवचन का। यहाँ पे भी प्रथमा विभक्ति बहुवचन आया कि नहीं? अब प्रथमा हो या द्वितीया हो, क्योंकि किम के तो दोनों के एक जैसे ही रूप बनते हैं, प्रथमा द्वितीया के समान, फलम फलम, ऐसे जल विहारम जल विहारम, ठीक है ना, एक ही जैसे रूप बने। अब आगे लिखा है देशे बहवा के संति, देश में सप्तमी है इसलिए मैं बोला हमने, देश में बहवा यानी बहुत सारे, के संति क्या हैं, बहुत सारे क्या हैं, क्या लगा है इसमें प्रथमा विभक्ति बहुवचन का पुल्लिंग वाला, अर्थात उत्तर जो आने वाला है वो पुल्लिंग का होगा, प्रथमा का बहुवचन होगा। देश में बहुत सारे क्या हैं, पर्यटकाह पर्यटक हैं, समुद्र तटाह समुद्र तट हैं, या मत्स्य जीविनः या मत-, मत्स्य जीवन है। देखा जाए सभी में प्रथमा विभक्ति बहुवचन दे रखी है, लेकिन हमें पाठ को पढ़ना है कि किसके बारे में बताई गई है, समुद्र तट के बारे में बताया गया है। तो देखिए उत्तर हमें समुद्र तटाह प्रथमा विभक्ति बहुवचन वाला मिला या नहीं मिला, मिल गया ना। तो उत्तर ऐसे ही लिखना है। ये नहीं भी होता तो भी आप समुद्र तट में प्रथमा विभक्ति बहुवचन लगा देते, आपका उत्तर आप स्वयं बना पाते। आगे देखिए, कोची तटः केभ्यः ज्ञायते, कोची तट किसके लिए, के लिए का अर्थ आ गया केभ्य, केभ्य। एक तो के, जो एभ्य जो विभक्ति हमारी लगाई जाती है, एक तो चतुर्थी विभक्ति में लगती है या पंचमी की में। तो से का अर्थ तो निकल नहीं रहा है कि कोची तट से किसके लिए, कोच्चि तट किससे जाना जाता है, ये तो अर्थ निकल नहीं रहा है, क्योंकि भाई अलग होने का अर्थ नहीं निकल रहा है, इसीलिए के लिए का अर्थ हमने जोड़ा है इसमें कि कोच्चि तट चतुर्थी विभक्ति का हमने केभ्य इसको मान के इसमें के लिए अर्थ जोड़ा तो अर्थ निकला कि कोच्चि जो तट है, कोचीन का जो तट है, वो किसके लिए ज्ञायते जाना जाता है, किसके लिए जाना जाता है, वैदेशिक व्यापार है, वैदेशिक व्यापार के लिए, जल विहार के लिए या नारिकेल फल के लिए। तो बताइए हमारा इसमें उत्तर क्या सही बने, नारिकेल फलेभ्यः। तो ये हमारा सही उत्तर बन जाएगा। देखिए ध्यान करते जाइएगा, आज से प्रश्न उत्तर जितने भी देखो देखना उनमें आपको समान विभक्ति मिल रही है या नहीं मिल रही है। तो केभ्यः में देखिए ये तीनों में चतुर्थी विभक्ति ही लगाई, क्योंकि उत्तर जो आएगा चतुर्थी विभक्ति वाला ही आएगा। लेकिन ये ढूंढने लगा कि आपने पाठ पढ़ा होगा तो बता दोगे कि नारियल के फल के लिए जाना जाता है। आगे देखें, लिखा है कह तटः, यानी कौन सा तट, यानी कौन सा किनारा समुद्र का, विदेशिक पर्यटकेभ्यः, विदेशी जो पर्यटक हैं उनके लिए समधिकम रोचते, सबसे अधिक रोचित, रोचा मतलब पसंद किया जाता है, रोचते यानी पसंद किया जाता है। मेरीना तट, गोवा तटः या जुहू तटः, बताइए कौन सा, आप कहेंगे गोवा तटः। तो ये आपके उत्तर बन जाएंगे। चलिए विभक्ति वचन अनुसारेण रिक्त स्थानानि पूर्तिम कुरुत। अब आप क्या करना है, विभक्ति और व-, <clears throat> विभक्ति वचन के अनुसार आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। तो यहाँ देखिए लिखा है जनाय, तो समझ लीजिए जन में आपको आए यानी बालक जैसे इसके रूप बनाने हैं। जैसे बालक चतुर्थी विभक्ति में बन जाता है बालकाय, तो जन बन गया जनाय। तो बस बाकी के आपको क्या करना है, द्विवचन और बहुवचन के रूप पूरे करने हैं। तो क्या बनेगा, जनाय जनाभ्याम जनेभ्य। यहाँ क्या बनेगा, निर्धन। मूल शब्द यहाँ से निकाल लेंगे, आभ्याम हटा दो पीछे का तो मूल शब्द बन गया। तो क्या बनेगा, निर्धनाय निर्धा निर्धनाभ्याम और निर्धनेभ्य। छात्र क्या बनेगा, कहेंगे छात्राय छात्राभ्याम छात्रेभ्य। ये आपके उत्तर बन जाएंगे। ये आप अकारांत शब्दों में ये आपको चतुर्थी विभक्ति याद करवाने के लिए एक चीज बताई गई है कि आप चतुर्थी विभक्ति के पुल्लिंग वाले अकारांत के रूपों को कम से कम याद तो कर लें। ऐसे ही पाठ पढ़ते ही पढ़ते याद कर लें, अलग से ना कर पाए। अर्थ क्या निकल रहा है, जन के लिए या व्यक्ति के लिए, बहुत सारे लोगों के लिए, दो लोगों के लिए या बहुत सारे लोगों के लिए, निर्धन के लिए यानी गरीब के लिए, दो गरीबों के लिए और बहुत सारे गरीबों के लिए, छात्र के लिए बहुत सारे छात्रों के लिए और दो छात्रों के लिए और बहुत सारे छात्रों के लिए। अब चलिए आगे देख लीजिए क्या लिखा है, वस्त्राभ्याम। वस्त्र शब्द कैसा हो गया, वस्त्र, पुष्प और फल, ये कैसे हो गए, नपुंसक लिंग। लेकिन हमने आपको बताया है कि पुल्लिंग और नपुंसक लिंग के शब्द रूप तृतीया से तृतीया से सप्तमी तक बिल्कुल समान बनते हैं, तृतीया से सप्तमी तक के बिल्कुल एक जैसे बनते हैं। जैसे बालक बना बालकाय बालकाभ्याम बालकेभ्य, तो वस्त्र भी बनेगा वस्त्राय वस्त्राभ्याम वस्त्रेभ्यः, पुष्प बनेगा पुष्पाय पुष्पाभ्याम पुष्पेभ्यः, फलाय फलाभ्याम फलेभ्यः। तो इस तरह से ये आपका अर्थ बन जाएगा के लिए का जोड़ के। वस्त्र के लिए दो वस्त्रों के लिए, बहुत सारे वस्त्रों के लिए, फूल के लिए दो फूलों के लिए, सब फूलों के लिए, फल के लिए दो फलों के लिए, सभी फलों के लिए। चलिए अब स्त्रीलिंग वाले और समझ लीजिए। अब पुल्लिंग और नपुंसकलिंग एक जैसे हो गए, लेकिन स्त्रीलिंग शब्द अपना अलग रूप बनाता है। लता चतुर्थी विभक्ति में रूप बनाती है लता यही, लताभ्याम, लताभ्याम और लताभ्यः। देखिए भ्यः भ्यः तो भ्याम और भ्यः तो समान आ रहा है, लेकिन अकारांत वालों में क्या परिवर्तन हो गया था? राम में एक ही मात्रा का आगमन होके रामे भ्यः बनाता, लेकिन यहाँ पे कोई मात्रा आगमन नहीं होगी, यहाँ लता लता जैसे लिख के केवल भ्यः लगा दिया जाएगा। ठीक है ना, क्या बन जाएगा? क्रीड़ा यही, क्रीड़ाभ्याम और क्रीड़ाभ्यः। ठीक है, आगे हो गए जीविका। जीविका शब्द, विद्या, जीविका, शिक्षिका, कोई भी आकारांत शब्द होंगे, बालिका जैसे लता जैसे रूप बनेंगे, तो ये हो जाएगा जीविका यही। जीविका किसको कहते हैं? जीवन चलाने के लिए जो पैसा होता है वो हमारी जीविका होती है। जीविका यही, जीविकाभ्याम, और ये हो जाएगा जीविका भ्यः। ठीक है, ऐसे ही शिक्षिका, मूल शब्द शिक्षिका मिल गया तो क्या कहेंगे उसको? शिक्षिका यही, यानी शिक्षिका के लिए आगे आ जाएगा शिक्षिकाभ्याम और शिक्षिकाभ्यः। समझ गए? इस तरह से ये चतुर्थी विभक्ति वाले आपके रूप हो जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे देख लीजिए। मंजूषात उचितम पदम चित्वा वाक्यानि पूर्तिम कुरुत। आपको क्या करना है? मंजूषा से, देखिए पंचमी विभक्ति लगी है इसलिए चुनने की, अलग करने की बात आ रही है। मंजूषा से, मंजूषा यानी ये जो पेटी दी हुई है, छोटा सा बॉक्स दिया हुआ है, बॉक्स को मंजूषा कहते हैं। मंजूषा से उचित पद को चित्वा, ची यानी चुनना, त्वा लगा है, कर का अर्थ निकालो, चुन करके वाक्य पूर्तिम कुरुत, वाक्यों की पूर्ति करना। वैदेशिक व्यापाराय यानी वैदेशिक व्यापार के लिए, पर्यटनाय पर्यटन के लिए, कंदुकेन कंदुक के द्वारा, समुद्र तटाह यानी बहुत सारे समुद्र तट, और वैदेशिक वैदेशिक, विदेशिक पर्यटकेभ्यः, विदेश के जो पर्यटक हैं उनके लिए। अब देखेंगे हम कहाँ पे भाई तृतीया विभक्ति लगी हुई है, अर्थात यहाँ पे तो कोई सहायता करने वाला बन रहा होगा, इसलिए तृतीया विभक्ति लगी है। देखते हैं चलिए क्या लिखा है। अस्माकं देशे बहवः, हमारे देश में बहुत सारे हैं। क्या है? अब संति लगा है अर्थात पहचान करवाई जा रही है। पहचान वाले शब्द में हम प्रथमा विभक्ति लगाते हैं। तो प्रथमा किसमें लगी है? बोले इसमें चतुर्थी, इसमें चतुर्थी, तृतीया और इसमें चतुर्थी। बोले किसमें है? प्रथमा इसमें। तो यहाँ हमारा क्या हो जाएगा? समुद्र तटाः। अस्माकं बहवः समुद्रतटाः सन्ति। अब लिखा है अत्र जनाः आगच्छन्ति, यहाँ जन आते हैं। तो किसके लिए आते हैं? बोले विदेशिक व्यापार के लिए आते हैं, घूमने के लिए आते हैं, या वैदेशिक पर्यटक, विदेशी जो पर्यटक के लिए आते हैं। बोले यहाँ क्या कहेंगे, किसके लिए आते हैं? बोले विदेशी पर्यटक के लिए नहीं आते हैं, यहाँ पे घूमने के लिए आते हैं। तो यहाँ हम लिख देंगे पर्यटनाय। क्या लिख देंगे यहाँ पे? कि घूमने के लिए आते हैं। ठीक है, आगे देखिए, केचन जनाः, कुछ लोग, केचन जनाः यानी कुछ लोग खेलते हैं, क्रीडंती खेलते हैं, कुछ लोग खेलते हैं। तो बोले किससे खेलते हैं बताइए? व्यापार के लिए खेलते हैं, विदेशी पर्यटक के लिए खेलते हैं, या गेंद के साथ खेलते हैं? बोले कंदुकेन, गेंद के साथ खेलते हैं। कंदुक किसको कहा जाता है? गेंद को कहा जाता है। कंदुकेन क्रीडंती, कुछ लोग गेंद खेलते हैं या गेंद से खेलते हैं। गोवा तटः, गोवा तट सम अधिकम रोचते, सबसे अधिक रोच पसंद किया जाता है। किनके किनके द्वारा कहेंगे? अच्छा यहाँ कह रहे हैं गोवा तट सबसे अधिक पसंद होता है या पसंद किया जाता है, पसंद किया जाता है किसके द्वारा कहेंगे? विदेशी पर्यटकों के लिए। अब यहाँ पे फिर से यही समस्या आई ना, आपको लग रहा होगा कि यहाँ पे अर्थ तो निकल रहा है कि विदेशी पर्यटकों को सबसे अधिक पसंद आता है, है ना, या गोवा तट किनके द्वारा? विदेशी पर्यटकों के द्वारा सबसे अधिक पसंद किया जाता है, लेकिन उधर तो के लिए का अर्थ निकल रहा। तो जैसे दानार्थे चतुर्थी सूत्र होता है, ऐसे ही एक सूत्र होता है रुच्यर्थे चतुर्थी, यानी रुच धातु के योग में भी चतुर्थी विभक्ति लगाई जाती है, यानी जिसको वो चीज पसंद है उसमें को का अर्थ होते हुए भी चतुर्थी लगाई जाती है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा? विदेशिक पर्यटक, पर्यट पर्यटकेभ्यः, हो जाएगा विदेशिक पर्यटकेभ्यः समधिकम रोचते। गोवा तट विदेशिक पर्यटकों के लिए अधिक रुचि को अधिक पसंद आता है। विशाखापत्तनम, विशाखा जो पत्तन तट है प्रसिद्धम, प्रसिद्ध है किसके लिए? वैदेशिक व्यापार है, विदेशी व्यापार के लिए। तो ये आपके उत्तर बन जाएंगे। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं हम अपने अगले प्रश्न को, जिसमें कि हमें आपको इस अधोदत्तम गद्यांशम पठत प्रश्नानां च उत्तर, यानी अधोदत्तम नीचे हुए हुए गद्यांश को पढ़ना है और प्रश्नों को उत्तर देना है। ठीक है, तो इसको आपको पढ़ के फिर इससे जुड़े हुए प्रश्न उत्तर आपको इस प्रश्न में हल करना है। लिखा हुआ है एषः समुद्र तटः। एषः का अर्थ क्या होता है? यह। एषः कहाँ आता है? एतत् शब्द का पुल्लिंग रूप होता है, जैसा कि हमने पहले पार्ट में अपना पढ़ा। ठीक है ना, पुल्लिंग शब्द यह जिसको कहा जाता है Sanskrit में, वो क्या होता है उसका मूल शब्द एतत्। वही एतत् पुल्लिंग के लिए एषः बन जाता है, स्त्रीलिंग के लिए एषा बन जाता है और नपुंसकलिंग के लिए एतत् ही रहता है। ठीक है ना, तो यहाँ क्या लिखा है? एषः, यानी कि जो आगे वाला शब्द है वो निश्चित ही पुल्लिंग है, उसके लिए ये यह शब्द प्रयोग किया जा रहा है। यह समुद्र तट, यह समुद्र तट। अब है को हम अपने आप से प्रयोग कर सकते हैं। यह समुद्र तट है। अत्र यानी यहाँ, अत्र क्या है? अत्र का अर्थ होता है यहाँ। अत्र का अर्थ क्या होता है? यहाँ। अत्र यहाँ, तत्र वहाँ, अन्यत्र यानी और कहीं, सर्वत्र यानी सभी जगह। समझ गए? अब कहेंगे हमने कहा जलम कुत्र अस्ति, जल कहाँ है? तो आप कहोगे जलम अत्र अस्ति, यानी जल यहाँ है। जलम तत्र अस्ति, जल वहाँ है। जलम अन्यत्र अस्ति, जल और कहीं है। जलम सर्वत्र अस्ति, जल सभी जगह है। समझ गए? ऐसे हमें यहाँ याद रखने हैं। ठीक है ना, तो कहा अत्र यानी यहाँ। यहाँ जनाह यानी लोग, जन का अर्थ क्या होता है? व्यक्ति। ठीक है, और जनाह यानी बहुत सारे व्यक्ति। यहाँ पर लोग पर्यटनाय, पर्यटन का अर्थ क्या होता है? घूमना। और यहाँ पे चतुर्थी विभक्ति लग गई, जैसे बालक बनता है बालकाय, वैसे ही पर्यटन बन गया पर्यटनाय, यानी पर्यटन के लिए चतुर्थी विभक्ति लग रही है, इसलिए के लिए का अर्थ हम जोड़ रहे हैं। यहाँ लोग पर्यटन के लिए आगच्छन्ति। देखिए गच्छ का अर्थ होता है जाना, गच्छ का अर्थ क्या होता है? जाना। गम धातु से इसका रूप परिवर्तित होकर गच्छ बनता है, और इसमें अगर आ उपसर्ग लगा दिया जाए तो इसका विपरीत अर्थ बन जाता है। क्या बन जाता है? आना।
ठीक है, जहां गच्छ का अर्थ हो रहा था, अकेले गच्छ का अर्थ हो रहा था जाना, वहीं पे इसमें उपसर्ग आ लगा देने पर इसका विपरीत अर्थ बन गया आना। गच्छ आगच्छ, गच्छ आगच्छ, ऐसे याद रखेंगे, ठीक है ना। जिससे देखिए उनका प्रयोग करने की कोशिश कीजिए तो अपने आप वो याद हो जाती है। ऐसी ही नी धातु होती है, नी का अर्थ होता है ले जाना, नी का अर्थ क्या होता है? ले जाना। जब इसके धातु रूप बनाए जाते हैं तो नी धातु नए में परिवर्तित हो जाती है। किसमें हो जाती है? नए में परिवर्तित। तो नए का अर्थ हुआ ले जाना और उसमें अगर आ लगा दिया जाए तो ये उसका विपरीत अर्थ हो जाता है लाना, यानी किसी चीज को लाओ, किसी चीज को लाना, आनय, ठीक है, आनयति यानी लाता है, ठीक है, आनयतः दोनों लाते हैं। इस प्रकार से भाई लाने का अर्थ आनय हो जाता है। नए, नयति यानी ले जाना, आनय का अर्थ हुआ लाना, ठीक है ना। तो ऐसे नी हो गया, गच्छ हो गया, इनमें आ लग जाने से इनके विपरीत अर्थ निकल जाते हैं। तो अर्थ क्या निकला यहाँ पे? आगच्छन्ति, <coughs> यानी <coughs> यहाँ लोग पर्यटन के लिए आते हैं। केचन यानी कुछ, तरंग, कुछ तरंग, केचन यानी कुछ, तरंगई। अब यहाँ पे तरंगई ही शब्द होना चाहिए क्योंकि तरंगों के द्वारा या तरंगों से क्रीडंती खेलते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा इस शब्द को तरंग अकेले से स, क्या अर्थ सही स्पष्ट नहीं हो रहा है, तो इसीलिए हम इसको तरंगई कर देते हैं, जिससे कि इसमें सही अर्थ जुड़ जाएगा। केचन यानी कुछ, तरंगई यानी तरंगों से या तरंगों के द्वारा क्रीडंती खेलते हैं, तरंगों से खेलते हैं यानी लहरों से। तरंग किसको कहा जाता है? लहरों को। कि कुछ, केचन का अर्थ क्या होता है? कुछ तरंगों से खेलते हैं। केचन च, च का अर्थ क्या हुआ? और। अब पहले और का अर्थ बोलेंगे, फिर इसके बाद का दूसरा उसमें वाक्य हम जोड़ देंगे। कुछ तरंगों से खेलते हैं और केचन यानी कुछ नौका भी ही, नौका का अर्थ होता है नाव, और उसमें भी ही जो शब्द लगा है वो तृतीया विभक्ति बहुवचन से आया है। अर्थ क्या निकलेगा? और कुछ नौकाओं के द्वारा या नौकाओं से जल विहारम कुर्वन्ति, क्योंकि जहां तृतीया विभक्ति होगी, ध्यान कर लीजिए हम जो विभक्ति बोल रहे हैं कि प्रथमा जहां होगी वो शब्द या तो कर्ता हो रहा होगा या उसमें नी का, या तो कर्ता होगा तो उसमें हमें नी का चिन्ह दिखाई देगा। अच्छा, द्वितीय विभक्ति जब हम आपसे बोलें कि देखिए इसमें द्वितीय विभक्ति लगी हुई है अर्थात द्वितीय विभक्ति का रूप है, तो इसमें हमने को का अर्थ जोड़ा। फिर इसके बाद जैसे ही हम आपसे कहें कि तृतीय विभक्ति लगी हुई है, और हम केवल हवा में नहीं बोल रहे हैं, मन से नहीं बोल रहे हैं, शब्द रूपों में देखिएगा कि यहाँ पे ये लिखा है ना नौका भी ही, तो नौका शब्द यानी आकारांत शब्द जो बढ़िया की मात्रा से अंत होने वाले शब्द हों उनका तृतीया में बहुवचन देखिएगा तो लता बन जाता है लता भी ही, तो नौका बन गई नौका भी। तो तृतीया विभक्ति जिसमें लगी होगी उसमें हम से या के द्वारा का अर्थ जोड़ देते हैं। चतुर्थी विभक्ति लगे होने पर उसी शब्द में हम के लिए का अर्थ जोड़ते हैं। देखिए, जब हम अर्थ हमें स्पष्ट हो जाता है किसी हर शब्द का, हमें पता चल जाए कि तो हम Sanskrit को सही तरह से समझ पाएंगे और भाई उससे जुड़े हुए प्रश्नोत्तर होंगे तो उनको हल भी कर पाएंगे। चतुर्थी जहां होगी उस शब्द में आप के लिए जोड़िएगा, जहां पंचमी विभक्ति आपको दिखाई दे वहां पर आप से का अर्थ जोड़ना और वो भी अलग होने वाला, ठीक है। फिर इसके बाद आता है षष्ठी। षष्ठी विभक्ति में आप जिस शब्द में षष्ठी लगी हुई हो उसमें आप का, की, के जोड़िएगा और जहां आपको सप्तमी विभक्ति लगाई दिखाई दे, जिस शब्द में हम कहें कि देखिए इसमें सप्तमी विभक्ति है, तब उसमें आप में और पर का अर्थ जोड़ेंगे। समझ गए? तो ऐसे आपको करना है। कहा केचन तरंगई ही क्रीडंती, यानी कुछ तरंगों के द्वारा खेलते हैं या तरंगों से खेलते हैं, क्योंकि तरंग में तृतीया विभक्ति लगी है। च और केचन और कुछ नौका भी ही, नौकाओं के द्वारा या नौकाओं से, क्योंकि तृतीया है विभक्ति इसलिए से या के द्वारा हमने जोड़ा। नौकाओं से जल विहारम द्वितीय विभक्ति, तो जल विहार को कुर्वन्ति, जल विहार को करते हैं, क्योंकि करने के द्वारा वो नौका के द्वारा जो कर रहे हैं, जल विहार कर रहे हैं, उसके द्वारा करना किसको चाह रहे हैं, वो जल विहार को करना चाह रहे हैं। करना उनका काम है नौका के द्वारा, लेकिन वो किस चीज को करना चाह रहे हैं, पी रहे हैं, किसको पीना चाह रहे हैं, वो कर्म हुआ, इसलिए द्वितीय विभक्ति आ गई कि च केचन और कुछ लोग नौकाओं के द्वारा जल विहार कर रहे हैं। तेषु केचन उनमें से, तेषु उनमें, अब हमने मैं क्यों जोड़ दिया इसमें, तो तत् शब्द में अगर आप सप्तमी विभक्ति का बहुवचन देखेंगे तब रूप हमारा बनता है तेषु। तो सप्तमी विभक्ति है तो मैं का अर्थ निकलेगा, यानी उनमें। अब तत् का अर्थ होता है वह, लेकिन जब हम हिंदी में उसको हम परिवर्तित करते हैं तो वह मैं नहीं कहते, हम कहते हैं उनमें। वह पर नहीं कहते, हम कहते हैं उन पर या उस पर। देखिए जब हम बोलते हैं तब यही तो कहते हैं कि उस पर काले रंग की शर्ट बहुत अच्छी लग रही है, कि वह पर कहोगे कि वह पर काले रंग की टी शर्ट बहुत अच्छी लग रही है, ऐसा कहोगे आप? नहीं, आप क्या कहोगे, उस पर काले रंग की टी शर्ट बहुत अच्छी लग रही है, इस पर बहुत अच्छी लग रही है। मतलब यह और वह के स्थान पे आप उस और उनका प्रयोग करते हैं हिंदी में, ठीक है। लेकिन Sanskrit में हम कैसे समझेंगे, तत् में जब अगर सप्तमी विभक्ति का रूप है और तेषु लगा है, अर्थात हम उसका अर्थ क्या कहेंगे कि उन, सप्तमी विभक्ति का मैं, यानी उनमें, उनमें केचन कुछ, उनमें से कुछ, उनमें कुछ कंदुकेन क्रीडंती, उनमें से केचन का अर्थ क्या हुआ, कुछ लोग क्या कर रहे हैं, कंदुकेन, कंदुक का अर्थ होता है गेंद, और तृतीया लग गई विभक्ति तो अर्थ हो गया से, <coughs> यानी गेंद से क्रीडंती यानी खेल रहे हैं।
कुछ लोग गेंद से खेल रहे हैं, उनमें से देखिए केचन तरंगैः क्रीडन्ति, कुछ तरंगों से खेल रहे हैं। केचन च नौका भी जलविहारम कुर्वन्ति, और कुछ नौका के द्वारा जलविहार कर रहे हैं। तेषु केचन, उनमें से कुछ कंदुकेन क्रीडन्ति, कुछ क्या कर रहे हैं, गेंद से खेल रहे हैं। बालिका बालकाः च, अब देखिए बालिका जो शब्द है वो कौन सा, बताइए बालिका का कौन सा रूप दिखाई दे रहा है? बालिका के शब्द रूप याद किए हमने लास्ट वीडियो में भी बोला था कि शब्द रूप याद कीजिए बेटा। देखिए बिना शब्द रूप याद किए हम कुछ भी कहते रहे आप समझ नहीं पाएंगे। जैसे बालिका शब्द देखिए, लड़की को क्या कहते हैं Sanskrit में? बालिका। जब उसके शब्द के रूप देखेंगे तो प्रथमा विभक्ति में, यानी आपने शब्द रूप देखे कितने, 24 रूप आपको दिखाई दिए, उसमें से प्रथमा विभक्ति का रूप क्या बनता है? प्रथमा विभक्ति तीन वचनों में, भाई हर एक जो कोई भी व्यक्ति हो, कोई भी वस्तु हो, या जो जिसका हम रूप बना रहे हैं, जिस संज्ञा का रूप बना रहे हैं, उसको संख्या के आधार पर तीन प्रकार से बांटी जाती है Sanskrit में। संख्या में एक होती तो एक वचन कहते हैं, संख्या में अगर वो दो हो जाती है तो द्विवचन कहते हैं, और संख्या में अगर दो से अधिक हो जाए तो उसको बहुवचन की श्रेणी में रखते हैं। तो हमारी जो हर विभक्ति है वो भी तीन वचनों के अनुसार अलग-अलग बनती है। तो यहाँ पर हमने आपको जैसे बोला कि देखिए प्रथमा विभक्ति का बहुवचन रूप लिखा हुआ है, और प्रथमा विभक्ति अगर आपने पढ़ा होगा तब आप समझ पाएंगे कि हाँ बालिका, बालिके, बालिका है, हमने सही कहा है कि प्रथमा का बहुवचन है। और अगर प्रथमा का बहुवचन है तो या तो ये बालिकाएं कर्ता बन रही हैं, यानी कोई ना कोई काम कर रही हैं, या फिर इनका केवल नाम बताया जा रहा है। तो देखेंगे कि कोई काम कर रही है तो वो हमारी कर्ता बन जाएंगी। तो क्या लिखा है, बालिका बालकाः च, तो क्या अर्थ निकला कि लड़कियां और लड़के। अब लड़के भी बहुवचन हो गए और लड़कियां भी हो गई। अब क्या कर रहे हैं, बालुका भी, बालुका, बा, बालू किसको कहते हैं, हमारी किसको कहते हैं, रेत को। अब बालुका भी यानी बालू के द्वारा, रेत के द्वारा भी ही लगा है, तृतीया विभक्ति है। देखिए बालू का शब्द कैसा था, बालू का शब्द आकारांत शब्द था, इसीलिए देखिए इसमें जब तृतीया विभक्ति बहुवचन लगाया गया तो भी का प्रयोग किया गया। जो अकारांत शब्द होते हैं उनमें ऐ की मात्रा और विसर्ग लगा देते हैं तो तृतीया विभक्ति बहुवचन, विभक्ति समान है, लेकिन ये जो अकारांत था ये छोटे आ से अंत हो रहा था इसलिए इसमें ऐ की मात्रा और विसर्ग आया, लेकिन ये आकारांत था इसलिए इसमें भी और विसर्ग आया। तो कहा बालू का भी ही, यानी अब इसका अर्थ क्या निकला, लड़कियां और लड़के बालू के द्वारा बालू का गृह, बालू का गृह, तो कहेंगे रेत का घर रचयंती बना रहे हैं। तो देखिए ये जो प्रथमा विभक्ति ने उनका केवल नाम ही नहीं बताया, ये बताया कि लड़के और लड़कियां क्या कर रहे हैं, लड़के और लड़कियां बालू के द्वारा रेत का घर बना रहे हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा क्रिया भी ध्यान रखिए कि यहाँ पे ये जो इसमें प्रथमा विभक्ति बहुवचन लगा था, यानी जो काम करने वाले बहुवचन में थे, तो ये किस पुरुष के कर्ता हुए? हमारे प्रथम पुरुष की, क्योंकि ना तो यहाँ पे मैं लिखा था ना ही तुम लिखा हुआ था। ध्यान कीजिएगा, क्रियाएं हमेशा तीन पुरुषों के लिए अलग अलग बनाई जाती हैं। कोई मैं उत्तम, तुम मध्यम, बाकी सब प्रथम। मैं के साथ में उत्तम पुरुष की क्रिया, तुम के मध, तुम के साथ में मध्यम पुरुष की क्रिया और बाकी सब के लिए हमारी प्रथम पुरुष की क्रिया आती है। तो यहाँ क्या लिखा है? बालिका और बा, बालक और बालिकाएं, और दोनों ही बहुवचन में है, तो बालिकाः बालकाः च, दोनों बहुवचन में है। तो क्रिया भी देखिए कौन सी आई, ती नहीं आई एक वचन की, तह नहीं आई द्विवचन की, अंति लगा दी गई बहुवचन की। ध्यान कीजिएगा, ये चीजें केवल अभी केवल आप पढ़ रहे हैं, लेकिन क्या होता है ये पता नहीं होती है, तो हम कितना भी पढ़ लें इस तो क्या होता है, कितना भी पढ़ते रहो समझ में कुछ नहीं आता है। लेकिन कोशिश कीजिए, कोशिश कीजिए कि यहाँ पे अगर यहाँ पे देखिए क्वेश्चन लिखा हुआ होता तो एक वचन होता, क, कह कऊ के, के हम पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते हैं? के का अर्थ हम किम के शब्द रूपों में हमें मिलता है कि नहीं मिलता है? तो के बहुवचन वाला आता है। तो देखिए यहाँ पे क्रीडंती लिखा था, के चन यानी कुछ खेल रहे हैं और कुछ कुर्वंती कर रहे हैं। तेषु ये भी बहुवचन का है कि उनमें से केचन, उनमें से कुछ कंदुकेन क्रीडंती। तो देखिए यहाँ पे बहुवचन करता चल रहा है तो क्रियाएं सब बहुवचन वाली आ रही हैं। बालिका बालकः च बालुका भी बालुका गृह रचयंती, यानी एक लड़का नहीं है, बालिका रचयति नहीं लिखा है, बा, बालिके रचयतः नहीं लिखा है, बालिका बहुवचन है इसलिए रचयंती आया। बाद में लिखा है मध्य मध्य यानी बीच बीच में, मध्य शब्द होता है। देखिए मूल शब्द क्या होता है? मध्य, अकारांत शब्द है। जैसे वृक्ष में या फिर बालक में जब सप्तमी विभक्ति लगाई जाती है तो शब्द बन जाता है बालके। तो सप्तमी विभक्ति लगी तो बालक शब्द में क्या अर्थ निकला? में, बालक में। तो ऐसे ही मध्य शब्द में जब सप्तमी विभक्ति लगी अर्थ निकल आया मध्य में, मध्य मध्य में, मध्य मध्य यानी बीच बीच में, तरंगाह तरंगे, बीच बीच में तरंग शब्द, तरंग को क्या, क्या कहते हैं? लहर कहते हैं। तरंग क्या होती है? लहर। तो समुद्र की जो तरंग है, और वो भी एक नहीं, एक की बात नहीं, तरंगाह यानी लहरें, लहर नहीं लहरें, बीच बीच में लहरें क्या कर रही हैं? बालुका गृहम, बालुका गृहम प्रवाहयंती, बालुका के घर को। अब हमने को क्यों बोला? यहाँ पे देखिए अनुस्वार लगा हुआ है, अर्थात द्वितीय विभक्ति बनाना सिखाई थी हमने कल, आपको जो लास्ट वीडियो होगा उसमें आपने देखा कि द्वितीय विभक्ति अगर एक वचन में लगानी है तो माँ हलंत या अनुस्वार लगा दीजिए। और वही जब हम Sanskrit पढ़ रहे हैं और उसमें हमें केवल अनुस्वार या माँ हलंत लगा हुआ दिखे तो समझिएगा कि इसमें को का अर्थ हो सकता है, क्योंकि द्वितीय विभक्ति में ये रूप बनता है। अच्छा, नपुंसकलिंग में हमने क्यों कहा कि हो सकता है ऐसा?
हमने ये क्यों नहीं किया कि नहीं होगा ही, ऐसा क्यों नहीं कहा? क्योंकि जो नपुंसक लिंग शब्द होते हैं वो प्रथमा विभक्ति में भी अनुस्वार लगवाते हैं। जैसे फल को देखोगे तो प्रथमा विभक्ति एक वचन में फलम बनता है और द्वितीय में भी फलम बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस कंडीशन में हम इसीलिए डेफिनेटली ये नहीं कह पा रहे हैं, इसीलिए हम ये नहीं कह रहे हैं कि, कि आप माँ हलंत और अनुस्वार देखो तो उसको यही समझ लेना कि इसमें को अर्थ जुड़ रहा है, क्योंकि अगर वो नपुंसक लिंग शब्द हुआ, जैसे ये देखिए गृह शब्द हुआ, ये कैसा है, नपुंसक लिंग है, तो ये क्या हो सकता है, ये हमारा कर्ता भी हो सकता है, संज्ञा भी हो सकता है और कर्म यानी द्वितीया भी हो सकता है। अर्थात इसमें ने का भी अर्थ आ सकता है और को का भी अर्थ आ सकता है। तो अब हम ये समझने का कोशिश करेंगे, प्रयास करेंगे कि इसमें हमारा ये संज्ञा के जैसा दिख रहा है, कर्ता के जैसा दिख रहा है या कर्म के जैसा दिख रहा है। तो इसमें अर्थ क्या निकला, मध्य मध्य में तरंगा, यानी बीच बीच में जो लहरें हैं वो बालुका गृहम यानी बालू के घर ने, ने आएगा क्या, नहीं, बालुका का घर, रेत का घर, प्रवाहयंती बहा ले जाती हैं। तो यहाँ पे कौन सा शब्द सही हो रहा है, बोले बहाने के द्वारा किसको बहा रही हैं, तरंगे कौन हो गई, प्रथमा विभक्ति है, अर्थात ये हो गई हमारे कर्ता का क्रिया क्या हो गई, प्रवाहयंती। तो बताइए कि कर्ता अपनी क्रिया के द्वारा किसको प्रवाहित कर रहे हैं, किसको बहा रही हैं, बालुका को। तो बालुका क्या हो गया हमारा, कर्म। बालुका का गृह यानी रेत का घर क्या बन गया हमारा, कर्म, अर्थात इसमें द्वितीय विभक्ति ही है, ठीक है। ऐसे हम समझते हैं, केवल हमने कह दिया और आप आंखें बंद करके उसको विश्वास नहीं कीजिए, उसको देखने की कोशिश कीजिए कि सच में ये द्वितीय बन रही है या नहीं बन रही है। नहीं मैं कहा हाँ मैडम ने कह दिया तो द्वितीय ही है, क्यों, क्यों है द्वितीय बताइए। तो पता होना चाहिए कि देखिए ये कर्ता है, ये क्रिया कर रहा है और अपनी क्रिया के द्वारा जिसको चाहता है तो कर्ता का जो ईप्सित होता है वो कर्म होता है, कर्तुरीप्सित तमम कर्म से, ठीक है ना। तो यहाँ हो गया बीच बीच में जो तरंगे हैं रेत के घर को प्रवाहयंती यानी बहा रही हैं। ये तरंग बहुत सारी थी इसलिए क्रिया भी प्रवाह यति नहीं हुआ, प्रवाह यतः नहीं हुआ, प्रवाहयंती लगाई गई क्रिया, समझ रहे हैं। अब कहा एषा क्रीड़ा, अब एषा शब्द कौन सा आ गया, एषः होता है पुल्लिंग वाला यह, और एषा होता है हमारा स्त्रीलिंग वाला यह। एषा क्रीड़ा यानी यह जो खेल है प्रचलित एव, एषा क्रीड़ा प्रचलति एव, ऐसी क्रीड़ा ही चल रही है, ऐसा खेल ही चल रहा है। क्रीड़ा का अर्थ क्या हुआ, खेल।
एव का अर्थ होता है ही। एव, देखिए जहाँ पे अव्यय आ रहे हैं, थोड़ा सा हम आपको बताते जा रहे हैं और उनको लिखते भी जाइएगा। एक जगह पे जब भी आप पढ़ाई करने बैठे एक कॉपी बना लीजिए कि कोई भी जब हमने कहा कि इसको आप लिखो तो लिख ही लो। कि जैसे हमने कहा अत्र, अत्र का अर्थ क्या हुआ? यहाँ, ठीक है। तत्र का अर्थ क्या हुआ? वहां। ऐसे अपने शब्दकोशों को बढ़ाइए, है ना। अब ये त्र से मिले हुए जितने भी अव्यय हैं इसीलिए हम एक साथ में ही बताए देते हैं। अन्यत्र का अर्थ क्या होता है? कहीं और। फिर क्या, क्या कहा? सर्वत्र यानी सब ओर या सब जगह, ठीक है, ठीक है। अब इसी में एक और आता है यत्र। यत्र का भी अर्थ होता है जहां। यत्र वह्नि तत्र धूमः, यानी यत्र यानी जहां अग्नि होती है, तत्र धूमः वहां ही पे धूम्र होता है, वहीं पे धुआं होता है। तो अत्र यानी यहाँ, यत्र यानी जहां, ठीक है ना। तो ये त्र वाले ये अव्यय हो गए। अच्छा, इनमें क्या क्या अच्छाई होती है, इन्हें आप कहीं पे भी लगा लो। अब देखिए जैसे बालिका शब्द में कितने रूप बन रहे हैं इसके, हर एक संज्ञा शब्द के 24 रूप बन रहे हैं संज्ञा के। सर्वनाम है तो उसके भी 21 रूप बन रहे हैं, क्योंकि सर्वनाम में संबोधन के रूप नहीं होते हैं, तो 21 रूप इसमें भी बन रहे हैं। आप धातुओं के रूप देखो तो एक गच्छ धातु केवल एक लकार में ही 9 रूप बनाती है, और अगर पांचों लकार की बात करें तो कितने हो गए, 45 रूप हो गए। और अगर 10 लकारों की बात करें तो 90 रूप हो गए। कितने रूप बना रही है? 90 बना रही है। हालांकि अभी आप लोगों को 5 ही लकार पढ़ाए जाते हैं, लेकिन 10 लकार होते हैं, है ना। और 10 लकार में देखें तो हर एक क्रिया कितने 90 रूप बनाती है, एक अकेली क्रिया। और ये तो केवल हम परस्मय पद की बात कर रहे हैं, आत्मनेपद में पहुंच जाओ तो 180, एक क्रिया के 180 रूप बनते हैं, ठीक है ना। तो कितने रूप बदल लिए, संज्ञा भी रूप बदल रहा है, सर्वनाम भी बदल रहे हैं, विशेषण भी बन रहे हैं, और सब देखो एक दूसरे के हिसाब से बदल रहे हैं, है ना। यहाँ पे एक नहीं बहुवचन थे तो जन, जनह नहीं बना, जनौ नहीं बना, जनाह बन गया। लेकिन ये जो अव्यय होते हैं इन्हें कहीं पे भी रख दो, ये अपना रूप नहीं बदलते, इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि यहाँ पे लोग एक हैं, दो हैं, बहुत सारे हैं, क्या क्रिया हो रही है। अत्र का अर्थ है यहाँ, तो यहाँ ही रहेगा। यहाँ लड़के हैं, फर्क नहीं पड़ता, लड़कियां हैं, नहीं फर्क पड़ता, यहाँ गधे खड़े हैं, नहीं पड़ता, घोड़े खड़े हैं, नहीं कोई फर्क पड़ता। अत्र तो अत्र रहेगा, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता। तो ऐसे शब्द जिनमें कोई परिवर्तन कभी होता ही नहीं, उन्हें कहीं पे भी रख दो, किसी काल में रख दो, किसी वचन के साथ में रख दो, किसी लिंग के साथ में रख दो, उन पर फर्क ही नहीं पड़ना है, वो हो गए अव्यय, ठीक है ना। तो यहाँ पे अत्र से जुड़े हुए जितने अव्यय थे वो भी बता दिया, और भी हम बता रहे हैं।
एव, एव शब्द भी होता है, एव का अर्थ होता है ही, क्योंकि भाई हमें मिलेगा ये, हमें पढ़ाई अब आप कर रहे हैं, Sanskrit पढ़ रहे हैं तो ये शब्द मिलेंगे। तो एव का अर्थ क्या होता है? ही, याद होना चाहिए आपको। च, च का अर्थ क्या होता है? और। भाई इंग्लिश में भी तो आपने याद किया था कि एंड का मतलब होता है और, बिकॉज का मतलब होता है क्योंकि, याद किए कि नहीं किए? इफ का अर्थ क्या आपने याद किया कि इफ जहां कहीं पे लिखा होगा उसका अर्थ यदि निकलेगा, पढ़ा था ना आपने। तो ऐसा ही बट का अर्थ लेकिन होता है, तो Sanskrit में क्या, क्या कहते हैं लेकिन को? परम। परम शब्द का अर्थ क्या होता है? लेकिन। तो आपको ये भी तो याद करने पड़ेंगे ना, शब्द बढ़ाने पड़ेंगे ना आपने। तो चा का अर्थ क्या हुआ? और, ठीक है ना। तो एव का अर्थ क्या हुआ? ही। ये अव्यय है, हमने जो बताया सो उनको लिख लीजिएगा। न का अर्थ होता है नहीं, ठीक है। एषा क्रीड़ा, यह क्रीड़ा चलती ही रहती है, चलती ही रहती है। समुद्र तटाः न केवलम, समुद्र तट न केवल पर्यटन स्थानानि, समुद्र तट केवल पर्यटन स्थान नहीं है। अत्र यहाँ, यहाँ फिर से बात आ गई, यहाँ मत्स्य जीविनः अपि स्वजीविकां चालयन्ति। मत्स्य जीविनः यानी जो मछली, मत्स्यजीवी किसको कहा जाता है? मछली पर जीवन आद, जिनका जीवन मछली के पालन पोषण, उनको पालन पोषण क्या करते हैं, मछलियों को भाई वहां से समुद्र में से, नदियों में से बाहर निकालते हैं और फिर उनको बेच देते हैं, ठीक है ना। तो एक तरह से मत्स्य पे मतलब मछलियों पर, जिनको मछुआरे हम कहते हैं, मछलियों पर जिनका जीवन आधारित है उनको मत्स्य जीविनः कहते हैं, ठीक है। जो हम वैसे साधारण भाषा में क्या कहते हैं उनको मछुआरे कहते हैं, इंग्लिश में फिशरमैन जिस कहते हैं शायद, है ना। तो कहने हैं यहाँ मत्स्य जीविनः अपि, यहाँ मछुआरे भी स्वजीविकाम अपनी जीविका को चालयंती चलाते हैं। अब कहेंगे मत्स्य जीविनः प्रथमा विभक्ति हो गई, मत्स्य जीविनः शब्द क्या हो गई? प्रथमा विभक्ति बहुवचन, तो चालयंती चला रहे हैं, क्या चला रहे हैं मछुआरे, क्या चला रहे हैं? अपनी जीविका को, अपने घर को, अपने जीवन को। जीविका क्या होती है? जीविका का अर्थ क्या होता है साधारण भाषा में बताएं कि आपके पिता या माता जो भी आपके घर में होते हैं, आपके पालन पोषण के लिए, है ना, आपकी हर जरूरतों को पूरा हो, चाहे वो खाने की हो, पीने की हो, पहनने की हो, ओढ़ने की हो, पढ़ाने की हो, तो जीवन को चलाने के लिए जिन चीज़ों की आवश्यकता होती है और वो आवश्यकता जिस चीज़ से पूरी होती है वो हमारी जीविका होती है। एक तरह से साधारण भाषा में कहा जाए तो हमारे पास जो पैसे होते हैं, जो हम कहीं से कमा कर लाते हैं, वो हमारी जीविका होती है, क्योंकि उससे हमारा जीवन चल रहा है, उस पैसे से हमारा जीवन चल रहा है। तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, यहाँ मत्स्य जीविनः, यहाँ पे जो मछुआरे हैं, अपि, ये भी एक अव्यय है, इसका अर्थ होता है भी।
ठीक है, यहाँ मछुआरे भी स्व का अर्थ होता है अपनी जीविका, अपनी जीविका को चालयंती चलाते हैं। तो समुद्र तट ना केवल पर्यटन स्थानानि, पर्यटन स्थान नहीं है केवल, जो समुद्र के तट हैं, अब एक नहीं बहुत सारे हैं समुद्र के तट, तो कहा समुद्र तटा ना केवलम पर्यटन स्थानानि, अत्र यहाँ मत्स्यजीविनः अपि, मत्स्यजीवी यानी जो मछुआरे होते हैं वो भी अपनी जीविका को चलाते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए हमने इतना मेहनत आप लोगों के लिए क्यों की, हर एक शब्द में आपको विभक्ति ढूंढ ढूंढ के क्यों बताई, इसका भी कोई कारण होगा नहीं। ऐसे तो पढ़ाने को हम ऐसे ही पढ़ा देते जैसे सब पढ़ाते हैं, हाँ बच्चे खड़े हो गए उनने पढ़ कई बार तो गए बच्चे पढ़ो आप पढ़ो, हमने उसका अर्थ बता दिया, समझ में आया नहीं आया तो नहीं आया। हमने क्यों इतनी मेहनत करके एक एक शब्द को आपको बताया, उसका कारण ये है कि हम आपको प्रश्न उत्तर ढूंढना सिखा रहे हैं, लिखना सिखाना है हमें, हमें आपको अपंग नहीं बनाना है, हमें ये बनाना है कि हमने आपको प्रश्न दिया और आप उत्तर गद्यांश में से स्वयं ढूंढने की आपके अंदर क्षमता आ जाए। वो क्षमता कैसे आएगी, इसलिए हमने एक एक गद्यांश की हर एक शब्द का आपको विभक्ति बताई, अर्थ बताया, समझ रहे हैं। अब देखिए जैसे हमने ये लिखा, यहाँ पे प्रश्न था कि एषः कः, क्या लिखा, एषः कः। तो एषः का अर्थ हमने क्या बताया था कि पुल्लिंगवाची का यह होता है। एषः का अर्थ क्या होता है, यह, जो पुल्लिंग के लिए बनाया जाता है। और पुल्लिंग में भी जब प्रथमा विभक्ति और एक वचन का रूप बनता है तब ये एतत् शब्द एषः में परिवर्तित हो जाता है। देखा था, स्त्रीलिंग में वही क्या हो जाता है जिसमें जब प्रथमा विभक्ति एक वचन लगाई जाती है, एषा। नपुंसकलिंग में क्या हो जाता है, एतत्। अब आपने ये मतलब समझ लिया कि एषः शब्द में क्या लगा हुआ है, पुल्लिंग है, प्रथमा विभक्ति एक वचन है। ठीक है, ये तो हमने कहा समझ लिया कि यह। अब लेकिन हमें पढ़ना किसको है, बोले कह को देखना है। किसको देखना है, कह को। तो कह हमसे कहेगा, इससे पूछो आप कि आप बताओ आप कहाँ से आए हो, आपकी तीन चीजें हमें पता करनी है जिससे कि हम उत्तर अपना ढूंढ पाएंगे। तो कह से पूछिए बताइए कहाँ से आए, तो वो अपना पता बताएगा कि मैं किम के शब्द रूपों में रहता हूँ। किम के भी जैसे यह के वह के हर लिंग के लिए अलग अलग रूप बनते हैं, अपन पहले पाठों से पढ़ते हुए आ रहे कि नहीं आ रहे, ऐसे ही किम के भी हर लिंग के लिए अलग अलग रूप बनते हैं। कैसे रूप बनते हैं, पुल्लिंग के लिए जो रूप बनते हैं वो बालक जैसे बनते हैं, यानी बाल हटा दो तो कह बचा। मतलब अगर आप बालक और किम के रूपों की तुलना करेंगे ना तो आपको मुश्किल से दो या तीन जगह परिवर्तन दिखेगा, बाकी के बिल्कुल एक समान दिख जाएंगे, तुरंत याद हो जाएंगे। इसलिए हम कहते हैं एक पे कॉपी बना लीजिए जहाँ पे एक जैसे शब्द रूप दिख रहे हैं उनको एक साथ में लिख लीजिए।
एक बार में याद हो जाएंगे। फिर ये चीज़ जब पक्की हो जाएगी ना तो ये चीज़ें इतनी आसान हो जाएंगी आपके लिए। हमने कहा कि जैसे हमने बोला कि कह कहाँ से आया, किम के पुल्लिंग रूपों में से आया। पुल्लिंग रूपों में भी जब प्रथमा विभक्ति और एक वचन का रूप लगाया जाता है तो किम बन जाता है कह, द्विवचन के लिए बन जाता है कऊ और बहुवचन के लिए बन जाता है के। तो बालक हटाया, बाल हटाया तो बचा बाल कह का बा, कह, बालकऊ का बाल हटा तो बचा कऊ, फिर बाल काह, बस यहाँ परिवर्तन होता है, यहाँ कह काह की जगह पे के हो जाता है। ये तो इसने हमें क्या बताया, ध्यान से समझिए। इस कह ने हमें बताया कि मैं किम के शब्द रूपों से आया हूं। बोले ठीक है, तीन चीजें हमें पूछना है। बोले आए हो जहां से आते रहो, लेकिन हमें तीन चीजें बताओ कि लिंग विभक्ति वचन क्या है। तो वो कहेगा मैं पुल्लिंग का हूं, मैं उसने लिंग बताया। बोले कौन सी विभक्ति है? बोले प्रथमा विभक्ति है। मतलब शब्द रूपों की कौन, किस वाली लाइन से आए हो? पहली लाइन से, प्रथमा विभक्ति से। वचन कौन सा है? कहेगा मैं एक वचन का रूप हूं। बस इतना पता कर लिया तो आपको गद्यांश में से उत्तर ढूंढना आसान हो जाएगा। तो आप इससे पता करके गए कि कह कहां से आया, बोले पुल्लिंग है, प्रथमा विभक्ति एक वचन है, तो अर्थात जो उत्तर आने वाला है वो पुल्लिंग का होगा, जिसमें प्रथमा विभक्ति एक वचन लगी होगी वही आपका सही उत्तर बनेगा। तो यहाँ देखा कि एषः के बाद समुद्र तट कैसा शब्द है? पुल्लिंग शब्द, अकारांत शब्द है, पुल्लिंग है। बालक जैसा रूप बना है, बालकः प्रथमा विभक्ति में ही रूप बनता है, एक वचन में बनता है। तो इसने हमें बता दिया कि पुल्लिंग वाला प्रथमा विभक्ति एक वचन का शब्द हमारा समुद्र तट है, तो ये ही हमारा सही उत्तर होगा। समझ गए? ये हमें आपको सिखाना है। तो इसके लिए आपको हमारी मैं आ, आपको हमारी मदद इतनी करनी पड़ेगी कि आपको शब्द रूप याद करने पड़ेंगे। शब्द रूप हम केवल रटवाने के लिए नहीं याद करवा रहे हैं, हमें केवल इतना नहीं पूछना है कि बताओ षष्ठी का एक वचन क्या होता है इस रूप का, हमें नहीं पूछना आपसे, हमें आपको उसको प्रयोग करना सिखाना है। तो कह का जब आप तीनों चीजें पहचानोगे कि लिंग विभक्ति वचन क्या होती है, तो वही लिंग विभक्ति वचन का शब्द आपको गद्यांश में मिल जाएगा और आप उत्तर छांट के खुद लिख देंगे। और अगर नहीं भी मिला तो आपको पता होगा कि जो उत्तर आने वाला है उसमें हमें कौन सी विभक्ति का कौन सा वचन लगाना है, उसमें हमें प्रथमा विभक्ति लगानी है, एक वचन के अनुसार उसका रूप बनाना है कि बहुवचन के अनुसार बनाना है, ये बता देगा हमें। उत्तर देने का हमें रीजन बता देता है, हमें मार्ग बता देता है कि ऐसे करना है। अब देखिए, अब यहाँ क्या लिखा है, जनाह यानी लोग, अत्र यानी यहाँ।
लोग यहाँ किमर्थम, अब अर्थ शब्द कहीं पे लगा हुआ हो, जे किम में अर्थ लग गया, अर्थ जिस किसी में लिख जाए, कहें स्नानार्थ, पठनार्थ, अर्थ शब्द कहीं पे भी लिखा हुआ दिखे साथ में किसी के, समझ लेना उसमें के लिए का अर्थ निकल रहा है। तो कह रहे हैं जना अत्र यानी लोग यहाँ किमर्थम यानी किस लिए आगच्छन्ति, किस लिए आते हैं। तो के लिए उसने कहा किसके लिए, अर्थ समझिए, किम का अर्थ क्या हुआ, क्या या किसके। अब यहाँ पे अर्थ ने कहा कि के लिए का भाव जुड़ना है, तो कहेंगे लोग यहाँ किस लिए, ठीक है। अब ये बताइए कि विभक्तियां अभी हमने लिखा हुआ था, आपको यहाँ से प्रथमा से लेकर सप्तमी तक विभक्ति बताई थी, उसमें बताइए के लिए कौन सा, कौन सी विभक्ति अपने साथ में के लिए लेकर बैठती है, बताइए। प्रथमा का चिन्ह होता है? नहीं होता। द्वितीया का चिन्ह होता है? नहीं। तृतीया का होता है? नहीं। चतुर्थी का होता है कि नहीं होता है? के लिए का अर्थ निकलता है कि नहीं निकलता? निकलता है ना। अर्थात इसने कहा कि के लिए का अगर प्रश्न कह रहा है तो निश्चित ही जो हमारा उत्तर आने वाला है वो चतुर्थी विभक्ति वाला होगा, क्योंकि के लिए का चिन्ह चतुर्थी विभक्ति के साथ में आता है। के लिए का अर्थ चतुर्थी विभक्ति जहां लगी होती है उसी में आता है। तो चलिए अब देखिए कि जन लोग यहाँ आते हैं, देखेंगे कि यहाँ पे चतुर्थी विभक्ति का हमें कौन सा शब्द मिल रहा है। अत्र जनाः आगच्छन्ति, यहाँ लोग आते हैं। पर्यटनाय, देखिए चतुर्थी विभक्ति मिली या नहीं मिली? बालक बना बालकाय, मिला, मिल गया ना उत्तर। बस ऐसे उत्तर मिलेंगे जब हम प्रश्नवाचक शब्द की विभक्ति को पकड़ लेंगे, उसका अर्थ पकड़ लेंगे, हमें उत्तर तुरंत मिल जाएगा। बालकाः किम रचयन्ति, बालक क्या रच रहे हैं। अब देखिए किम रचयन्ति, अब किम से पूछिए बताओ कहाँ से आए, तो किम कहेगा मैं तो प्रथमा में भी किम बनता हूँ, प्रथमा के एक वचन में भी अपना रूप किम बनाता हूँ, और भाई मेरे ही शब्द रूप तरह तरह से बनाए जाते हैं। तो कहेगा, तब भी पूछेंगे भाई तुम तो मूल रूप हो, बताओ तुम्हारा किम, तुम्हारा मूल रूप ही कहाँ लिखा जाता है। तो कहेगा जब नपुंसक लिंग के लिए रूप बनाए जाते हैं, किसी भी नपुंसक लिंगवाची शब्द के लिए जब मेरा प्रश्न पूछा जाता है तब मेरे रूप बनाए जाते हैं किम, कहाँ, प्रथमा और द्वितीया दोनों में ही। अर्थात अब हमें जो उत्तर मिलेगा वो कौन सा होना चाहिए, कहेंगे नपुंसक लिंग होना चाहिए, होना चाहिए जिसमें क्या होनी चाहिए, या तो नपुंसक लिंग जैसी प्रथमा हो या द्वितीया हो। तो कहेंगे दो रूप हम कैसे ढूंढे, तो भाई नपुंसक लिंग में प्रथमा और द्वितीया के तीनों रूप बिल्कुल समान बनते हैं। किम के कानी, किम के कानी, तो फल के रूप देख लीजिए तो प्रथमा में फलम फले फलानी और द्वितीया में भी बना फलम फले फलानी। अर्थात टेंशन नहीं लेना है, किम की जगह पे माँ हलंत वाला ही हमें उत्तर मिलेगा निश्चित ही। तो चाहे नपुंसक लिंग में उसमें प्रथमा हो या द्वितीया हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, उत्तर तो हमारा एक जैसा ही आएगा।
ठीक है, चाहे यहाँ एक वचन होता, द्विवचन होता या बहुवचन। तो जैसे देखिए फल के रूप देखिए तो किस प्रकार से बनते हैं प्रथमा विभक्ति में, प्रथमा और द्वितीया में समान बनते हैं। फलम फले फलानी, फलम फले फलानी। फल की क्यों बता रहे हैं कि बोले जैसा कोई भी नपुंसकलिंग शब्द फल जैसा यानी अ से अंत होने वाला होगा उसके रूप फल जैसे ही बनेंगे। तो फलम फले और फलानी, देखिए, और द्वितीया में भी बनाओगे तो वही बनेगा फलम फले फलानी। तो किम कोई सा भी हो जाए फलम या फलम जैसा ही अर्थ आएगा, समझ रहे हैं। तो यहाँ पे अब इसने हमें बता दिया कि आप तो नपुंसकलिंग शब्द ढूंढो, प्रथमा द्वितीया जिसमें लगी हुई हो और एक वचन हो। तो देखिए यहाँ पे हम गद्यांश पे पहुंचे, गद्यांश से कहा कि बताओ ऐसा नपुंसकलिंग शब्द कौन सा है, तो कहेंगे रचयंती वाली क्रिया कहाँ हो रही है, तो कहेंगे रचयंती की क्रिया यहाँ हो रही है, हो रही है। अच्छा यहाँ का ये गायब है, इसको हम थोड़ा बना देते हैं, ठीक है। तो हम कहेंगे रचने की क्रिया बालक क्या कर रहे हैं, तो यहाँ पे हमें क्या देखना है, कैसा रूप मिलना चाहिए, फलम जैसा। क्या ये है क्या बालुका भी ही? कहेंगे नहीं, इसमें तृतीया विभक्ति है। तो बताइए प्रथमा द्वितीया जैसा फलम जैसा रूप कौन सा बनना है, बालुका गृहम, यानी बालुका के गृह को बना रहे हैं। और, और भी देखिए, देखिए पहचान करना, जैसे कहा के यानी कौन, बालू बालका यानी लड़के, रचयंती बना रहे हैं, तो करता है और क्रिया है, तो क्रिया के द्वारा किसको बनाना चाह रहे हैं, अर्थात ये किम द्वितीय विभक्ति वाला कर्म वाला है, अर्थात जो उत्तर हमें मिलना है वो कर्म के अनुसार मिलना है, और कर्म तो निश्चित ही है कि माँ हलंत एक वचन में बनता ही है। तो बताइए क्या हो जाएगा हमारा सही उत्तर, बालुका गृहम। ठीक है, इस तरह से हम उत्तर ढूंढेंगे। अब देखिए आगे लिखा है कि के यानी कौन बालुका गृहम प्रवाहयंती, कौन बालुका घर को प्रवाहयंती बहा ले जाती हैं। तो हमने क्यों कहा ये कि प्रथमा विभक्ति वाला है, क्योंकि यहाँ पे बालुका गृहम प्रवाहित यानी बहा ले जाने, बहा ले जाने की क्रिया, बहा ले जाने, किसको बहा ले जा रही हैं, बालुका गृहम को, तो ये द्वितीय विभक्ति वाला है, कर्म है, यानी रेत के घर को बहा ले जा रही हैं। तो के से पूछेंगे बताओ आप कहाँ से आए हो, तो ये के कहेगा कि मैं पुल्लिंग के जो रूप बनते हैं किम के, उसके प्रथमा के बहुवचन से आता हूँ, प्रथमा के बहुवचन से आता हूँ, अर्थात हो गया के। ठीक है, कह कहू के, तो इसने हमें बता दिया कि उत्तर आप ढूंढिए जो पुल्लिंग का होना चाहिए और जिसमें प्रथमा विभक्ति और एक वचन लगी हुई हो। तो देख लेते हैं हम, क्या लगी हुई है? पहले तो हम उस किस पे जाएंगे, उस क्रिया पे जो पूछी जा रही है कि प्रवाहयंती, बालू का गृहम प्रवाहयंती, यानी बालू के घर को, रेत के घर को बहा ले जा रही हैं। तो कौन बहा ले जा रही हैं? तो कहेंगे पुल्लिंग बताइए, जिसमें प्रथमा विभक्ति एक वचन लगी हुई हो, तो मध्य मध्य में लगी है, बोले दोनों में सप्तमी है, बोले नहीं है इसमें। तो तरंगाह कैसी है? तरंग, बोले पुल्लिंग शब्द है, प्रथमा विभक्ति है और बहुवचन का रूप लगा हुआ है, बहुवचन का रूप है, यहाँ हमने एक वचन लिख दिया है गलती से, यहाँ बहुवचन का रूप है, अर्थात ये तरंगाह शब्द हमारा क्या हो जाएगा, सही उत्तर बन जाएगा। तो यहाँ पे आप एक चीज जोड़ लीजिए, यहाँ पे बड़े आ की मात्रा लगा दीजिए, क्योंकि ये प्रश्नवाचक शब्द हमारा प्रथमा विभक्ति बहुवचन का है, तो उत्तर भी हमें प्रथमा विभक्ति और बहुवचन में ही देना पड़ेगा। ठीक है, तो इस तरह से आप एक पद वाले उत्तर देंगे, क्योंकि देखिए अभी अभी तो शुरुआत हुई है, आपको दसवीं तक यही चीजें काम में आने वाली हैं, इसलिए किम के शब्द रूप याद कर लीजिए। हम केवल शब्द रूप आपको नहीं रटवाएंगे, हम उसका आपको प्रयोग बताएंगे और बताते ही जा रहे हैं, है ना। आगे क्या लिखा है, पूर्ण वाक्य में उत्तर। बालकाः बालिकाः च अत्र किम रचयन्ति, बालक और बालिकाएं यहाँ क्या रचना करते हैं, क्या बना रहे हैं, किसको बना रहे हैं? तो हम क्या कहेंगे, किसको बना रहे थे, बालू का गृह को। तो यहाँ पे किम शब्द में भी देखिए, किम जहां लगा हुआ हो तो उसका उत्तर माँ हलंत वाला ही हम दे देंगे, क्योंकि हमें पता है कि किम चाहे प्रथमा का हो चाहे द्वितीया का हो, प्रथमा और द्वितीया अगर नपुंसक लिंग में समान बन रहा है तो उसका फल जैसे ही रूप बनेंगे, चाहे प्रथमा का फल ले लो तो फलम बनेगा, द्वितीया का फल ले लो तब भी फलम बनेगा। अर्थात हम देखिए पूर्ण वाक्य में उत्तर कैसे दे सकते हैं, बहुत आसान है। हम कहेंगे बालकाः बालिकाः च अत्र किम की जगह लिख देंगे बालुका गृहम रचयन्ति, बालुका के गृह को रचना कर रहे हैं। अच्छा, एक शब्द और जोड़ने से थोड़ा सा वो और अच्छा बन गया, क्योंकि पूर्ण वाक्य लिखना है तो हम यहाँ से क्या कर सकते हैं कि रेत के द्वारा या रेत से रेत का घर बना रहे हैं। अगर आप नहीं भी लिखें तो अकेला बालू का गृह हम लिख दें तो वो भी सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है अत्र यानी यहाँ, मत्स्य जीविनः यानी जो मछुआरे हैं, किम कुर्वन्ति क्या करते हैं। तो हमें क्या करना है, प्रश्न को समझना है कि यहाँ मत्स्य जीविनः किम कुर्वन्ति, अब करने की बात आ रही है। किम का अर्थ क्या होता है, देखिए मूल अर्थ जो होता है वो निकलता है क्या या कौन। तो कौन का अर्थ तो नहीं निकल रहा है कि यहाँ मछुआरे कौन करते हैं, ये तो अर्थ नहीं निकल रहा है। अर्थ क्या निकल रहा है, यहाँ मत्स्य जीविनः यानी मछुआरे क्या करते हैं। कुर्वन्ति शब्द कहाँ से आया, क्री धातु से। क्री धातु का अर्थ होता है करना, जिसका प्रथम पुरुष और बहुवचन के लिए रूप बनता है लट लकार में कुर्वन्ति।
ठीक है, तो क्या बना हमारा, क्या करते हैं? तो इसके लिए हम देखेंगे कि करने की बात मत्स्यजीवियों के लिए क्या आ रही है कि यहाँ मत्स्यजीविनः क्या करते हैं, स्वजीविकाम चालयन्ति। तो किम की जगह पे देखिए आ गया, क्या करते हैं, स्वजीविकाम, किम के स्थान पे आ गया। इसमें प्रथमा विभक्ति क्या का अर्थ बता रही थी, तो यहाँ पर भी प्रथमा विभक्ति आ गई। और करने की बात पूछी जा रही थी तो चालयंती क्रिया भी आ गई कि चलाते हैं, अपनी जीविका को चलाते हैं। तो ये हमारा पूर्ण वाक्य में उत्तर बन जाएगा। ठीक है, अच्छा जो एक पद वाले उत्तर होते हैं जिसमें केवल हमें एक ही पद देखना है, उसमें हमें ध्यान से विभक्तियां देखनी चाहिए, समझ गए? नहीं तो क्योंकि उसमें हम दूसरा पद नहीं लिख सकते हैं, लेकिन वाक्य बनाते समय हमारे सामने थोड़ी सी सहूलियत ये हो जाती है, थोड़ी सहायता मिल जाती है कि हम उस वाक्य में अगर दो तीन शब्द और भी जुड़ रहे हैं तो हम उनको जोड़ सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हमें केवल एक पद ही उठाना है, हम वहाँ से पूरा वाक्य उठा सकते हैं। ठीक है ना। चलिए अब भाषिक कार्य कैसे आ जाते हैं इसी गद्यांश से जुड़े हुए। लिखा एक वचने परिवर्तयत, अब आप इनको एक वचन में परिवर्तन कीजिए। अब क्या लिखा है, नौका भी। अब मूल शब्द क्या है, ये जो भी ही शब्द है ये तो तृतीया विभक्ति बहुवचन से आता है, अर्थात पहले इसका रूप पहचानिए कि जो नौका भी है वो किस विभक्ति में बना हुआ है, कौन से वचन का है। तो नौका भी तृतीया विभक्ति और बहुवचन का रूप है, अर्थात हमें एक वचन में परिवर्तन करना है तो ऐसा नहीं करेंगे कि हम प्रथमा विभक्ति का बहुवचन बना दें, नहीं, हम तृतीया का ही एक वचन का रूप बनाएंगे। तो नौका शब्द कैसा है, आकारांत है, बालिका जैसे रूप बनेंगे, लता जैसे रूप बनेंगे। तो लता प्रथमा विभक्ति में क्या रूप बनाती है, लता। द्वितीय विभक्ति में रूप क्या बनाती है, लताम। और तृतीया विभक्ति में रूप बनता है लत, लतया। क्या बनता है, लतया, जिसमें कि त जो बड़े आ की मात्रा होती है उसका लोप होके या का आगमन हो जाता है। ये हुआ स्त्रीलिंगवाची शब्दों के रूप यानी आकारांत के। तो यहाँ पे हमें तृतीया विभक्ति हमारे पास दी हुई थी और हमें इसको प्रथमा में बदलना था, तो प्रथमा में क्या बदल जाएगा, एक वचन में क्या परिवर्तन हो जाएगा, सॉरी प्रथमा में नहीं, एक बहुवचन से एक वचन में लाना था। तो देखिए प्रथमा विभक्ति के तीनों रूप क्या बनते हैं, लता, लते और लताह। अगर लताह दे दिया जाता और एक वचन में परिवर्तन करना होता तो आप इसको प्रथमा विभक्ति के ही एक वचन में बदलते। यहाँ पे अगर द्वितीय विभक्ति देखी जाए तो क्या बनती है, लता, लते, लताह, तब भी बहु बहुवचन का हम एक वचन बनाते तो लता बन जाता। लेकिन यहाँ क्या दिया हुआ है, लतया, लताभ्याम और लता भी। तो हमें क्या करना है, इस तृतीया विभक्ति बहुवचन को तृतीया विभक्ति एक वचन में बदलेंगे तो लतया शब्द हमारा सही उत्तर बन जाएगा। तो ऐसे ही नौका भी लिखा हुआ है तो हम क्या कहेंगे, नौ क या, बड़िया की मात्रा का लोप होके तृतीया विभक्ति में या लग जाया जाता है, लगा दिया जाता है। और अकारांत शब्दों में कैसे रूप बनते हैं? अकारांत शब्दों में ईन जुड़ जाता है। क्या जुड़ जाता है? हमारा ईन। आपने देखा होगा राम क्या बन जाता है तृतीया विभक्ति में? रामेण। बालक बन जाता है बालकेन। ये कभी नहीं सोचा कि ये ना होना क्यों आता है, यहाँ ना क्यों आ रहा है, यहाँ क्यों ना आ रहा है, ऐसा कभी नहीं सोचा आपने? तो ये र, अगर किसी पद में पद में र या फिर श होता है तो आगे जुड़ने वाला जो ना है ना, वो ना में परिवर्तित हो जाता है। ये णत्व संधि होती है, उसका नियम कहलाता है ये, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए इसमें कहीं पे भी र या श नहीं दिया हुआ है, इसलिए ना जैसा का तैसा बना रहा, लेकिन यहाँ पे र के आ जाने से णत्व विधान की संधि के नियम की वजह से यहाँ पे न णा में परिवर्तित हो गया है, ठीक है ना। तो इस तरह से ये तृतीया विभक्ति कि हमने बहुवचन को एक वचन में परिवर्तन कर दिया। अब क्या लिखा है? पर्यटन स्थानानि। तो मूल शब्द क्या हुआ? पर्यटन स्थान। और क्या लगा है? आनी। आनी कहाँ लगाया जाता है? फलम फले फलानी, ठीक है। तो फल शब्द में फल शब्द को आनी लगा दिया, अर्थात मूल जो शब्द है अगर हम कहें पर्यटक, पर्यटक स्थानानि, तो अगर हम इसके आनी को हटा दिया जाए तो हमें क्या मिल जाएगा? मूल रूप मिल जाएगा, पर्यटक स्थान मिल जाएगा। और पर्यटक स्थान को जब एक वचन में बदलेंगे तो हम क्या कर दें, उस पर्यटक स्थान में हम क्या लगा दें, बताइए क्या लगाएंगे तो हमारा एक वचन बन जाएगा माहलंत। माहलंत लगा देंगे तो ये बन जाएगा पर्यटक स्थानम, पर्यटक स्थाने, द्विवचन में पर्यटक स्थानानि, बहुवचन का रूप बन जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसको एक वचन में परिवर्तित कीजिए। अच्छा, इसमें हमने प्रथमा द्वितीया क्यों नहीं बोली? तो क्योंकि प्रथमा में भी आनी लगाया जाता है, फलम फले बनानी फलानी बनता है रूप, और द्वितीया में भी फलम फले फलानी हमारा रूप बनता है। तो हम यहाँ लिख देंगे पर्यटन स्थानम, ठीक है। आगे लिखा है तरंगैः। अब देखिए तरंगैः शब्द तृतीया विभक्ति जरा देखिए, राम शब्द के रूप, बालक के रूप, है ना। अकारांत तो कोई भी पुल्लिंग वाले शब्द रूप होते हैं तो प्रथमा विभक्ति में रूप क्या बनते हैं? रामः, रामौ, रामाः। द्वितीया विभक्ति में बनते हैं हमारे रूप रामम, रामौ, रामान। भाई परिवर्तन करना बता रहे हैं तो मैं इसे हवा में नहीं बता देंगे आपको कि जिससे समझ में ही ना आ पाए कई बच्चों को कि ये कैसे बहुवचन से एक वचन में आया। तृतीया विभक्ति में एक वचन का रूप बनता है रामेण, रामाभ्याम, और रामैः, ठीक है, क्या बनता है? रामैः। तो यहाँ देखिए, अगर इसकी ऐ को हटा दिया जाए, यानी ऐ की मात्रा और विसर्ग को हटा दिया जाए तो हमें मूल रूप पता चल जाएगा। तो हमने इसके अगर ऐ की मात्रा और विसर्ग को हटा दिया तो हमें मूल शब्द पता चलेगा कि तरंग शब्द है, अकारांत शब्द है, पुल्लिंग शब्द है। तो अब हम क्या करना है, बोले जैसे पुल्लिंग शब्द में राम में रामेण लगा दिया गया था, यानी एन, एन की का रूप आ गया है, तो यहाँ पे भी हम क्या लगाएंगे? तरंगेण लगा देंगे। क्यों? क्योंकि राम शब्द में र का आगमन था, इसीलिए नाणा में परिवर्तित हुआ। तो यहाँ पर भी हम जो तरंगैः शब्द बहुवचन का है उसको एक वचन में परिवर्तन करने के लिए क्या बना देंगे? तरंगेण। तो ये हमारा बन जाएगा तरंगेण, ठीक है, ये अपना रूप बन जाएगा। ठीक है, अब रचयंती, तो अंति लगा हुआ है, तो रच, रच धातु बनाने की बात आ रही है, तीतः अंति लगा हुआ है। तो बताइए, आपने क्रियाओं को हमने लट लकार में कई बार पढ़ा दिया है कि प्रथम पुरुष की क्रियाओं के अंत में ती एक वचन के लिए लगाया जाता है, तह द्विवचन के लिए लगाया जाता है और अंति बहुवचन के लिए लगाया जाता है। तो बहुवचन से एक वचन में परिवर्तन करने के लिए आप क्या करना पड़ेगा, अंति की जगह पे ती कर दीजिए, तो वो एक वचन में परिवर्तन हो जाएगा। तो क्या हो जाता है, रच धातु में या का आगमन हो जाता है, तो हम कहेंगे रच य ती, अंति के स्थान पे हमने ती का लगा दिया उसमें, ठीक है, उसमें हमने जोड़ दिया, तो ये रचयति एक वचन में उसका परिवर्तन हो गया। ठीक है, अब चलिए देखते हैं हम अगले प्रश्न। ये हमारे उत्तर हो चुके हैं जो हमने लिखवाई दिया है। चलिए अब हमारा अगला प्रश्न क्या कहता है, अत्र जनाः, जो भाष्य कार्य में ही चल रहा है कि अत्र जनाः पर्यटनाय आगच्छन्ति इति वाक्ये कर्तृपदम किम। यहाँ अब इसको थोड़ा पढ़िए वाक्य को कि अत्र जना, यहाँ पर लोग पर्यटन के लिए आते हैं, इति वाक्य, इस वाक्य में सप्तमी विभक्ति लगी है इसलिए मैं का अर्थ जोड़िए। भाई अपने प्रश्न का अगर अर्थ समझ में नहीं आएगा ना तो आती हुई चीजें भी आप नहीं कर पाओगे। कह रहे हैं इति वाक्य, इस वाक्य में कर्तृपदम यानी कर्ता, कर्ता को बताने वाला जो पद है किम, कौन सा है, बताइए कर्ता को कैसे पहचान सकते हैं। तो हमने सूत्र बताया है कि कभी भी आपको कर्ता पहचानने के लिए कहा जाए तो कर्तरी प्रथमा, याद रखिएगा कि कर्ता में प्रथमा विभक्ति होती है, तो इसमें आप सब में देख लीजिए जिसमें प्रथमा विभक्ति लगी होगी वही आपका कर्तृपद बन जाएगा। तो अत्र क्या हुआ, अव्यय हुआ। पर्यटनाय में चतुर्थी विभक्ति लगी है। आगच्छन्ति हमारी क्या है, क्रिया, तो जनाह क्या बन गया हमारा, बताइए, ये हमारा उत्तर बन गया, जनाह हमारा कर्तृपद बन जाएगा। ठीक है, आगे लिखा है केचन नौका भी, यानी कोई कोई कुछ लोग क्या कर रहे हैं, नौका के द्वारा जलविहारम कुर्वन्ति, जलविहार करते हैं।
इति वाक्य, इस वाक्य में कर्मपदम किम, बताइए कर्मपद कौन सा है? तो कर्मणि द्वितीया, याद रखिए कर्तरी प्रथमा कर्मणि द्वितीया। हमने इसीलिए इस टेस्ट पेपर को ऐसा बनाया है कि छोटी छोटी सी चीजें भी आप साथ साथ में सीखते जाएं। तो कर्मपद कौन सा होगा जिसमें द्वितीय विभक्ति लगी होगी? केचन में बोले नहीं है, तृतीया है। यहाँ पे प्रथमा का प्रथमा है, यहाँ पे नौका भी में तृतीया है। जल विहारम, ये तो हमारी कुर्वंती क्या हो गई है, क्रिया है, तो जल विहार में द्वितीय विभक्ति है, तो ये हमारा कर्मपद बन जाएगा। तो अब देखिए हमारा अगला प्रश्न कहता है यथा निर्देश हम रिक्त स्थानानि पूरी, जैसा निर्देश आपको दिखाई दे रहा है वैसा रिक्त स्थान को पूरा करना है। लिखा है एषः समुद्र तटः। अब यहाँ देखिए एषः जो शब्द है, समुद्र तट हमारा कैसा आ रहा था? समुद्र तट पुल्लिंग शब्द आ रहा था, इसीलिए उसके साथ में यह शब्द पुल्लिंग वाला जोड़ा गया। तो यहाँ पे क्या लिखी है? बालिका, और यहाँ लिखा है बालुका गृहम, है ना। यहाँ पे बालुका गृहम लिखा हुआ है और यहाँ पे बालिका लिखा हुआ है, अर्थात एक जगह पुल्लिंग है, दूसरी जगह स्त्रीलिंग है और तीसरी जगह नपुंसकलिंग है। तो हम क्या कहेंगे, जब जब पुल्लिंग के लिए हमने पुल्लिंग वाला यह लगाया तो बालिका के साथ में भी जो यह आएगा वो स्त्रीलिंग वाला आएगा, और बालुका गृहम के साथ में एतत् यानी नपुंसक लिंग वाला ही हमारा यह शब्द आएगा। एषः एषा एतत्, क्योंकि ये पुल्लिंग है, ये स्त्रीलिंग है और वो नपुंसक लिंग है। यानी किसी भी संज्ञा शब्द, जो भी संज्ञा शब्द जिस लिंग का होगा उसके साथ में जुड़ने वाला सर्वनाम या विशेषण शब्द उसी लिंग विभक्ति का बनता है। जैसे इसमें हमारे पास प्रथम स्त्रीलिंग है, प्रथमा विभक्ति एक वचन है, तो ये एतत् शब्द भी कहाँ से ढूंढा हमने? स्त्रीलिंग वाला, और जिसमें कि प्रथमा विभक्ति और एक वचन लगी हुई है, ठीक है ना। तो अब ऐसे ही हम दूसरा भी देख लेते हैं। लिखा है बालका यानी बालक कंदुकेन क्रीडंती, कंदुक के से खेलते हैं। तो यहाँ देखिए बालक कैसे है, प्रथम पुरुष के करता है, तो क्रिया कौन सी आई है, प्रथम पुरुष वाली। अब यहाँ देखिए अहम अपि कंदुकेन, मैं भी कंदुक के द्वारा, तो यहाँ देखिए यहाँ कर्ता कौन हो गया, अहम उत्तम पुरुष का कर्ता हो गया। उत्तम पुरुष एक वचन का कर्ता है, तो क्रिया भी हमारी उत्तम पुरुष कौन सी आएगी, एक वचन के लिए आएगी। उत्तम पुरुष एक वचन की क्रिया कौन सी होती है, तीतः अंति, लट लकार की बात चल रही है, तो तीतः अंति, तीतः अंति किसके लिए आता है, प्रथम पुरुष के लिए। सी थ थ आता है मध्यम पुरुष के लिए, और आमी आवह आवह उत्तम पुरुष के लिए आता है, तो एक वचन के लिए क्रिया में जोड़ दिया जाएगा आमी, तो क्रीड़ हो जाएगा क्रीडामी।
ठीक है, इस तरह से हम ये अपने उत्तर बना लें। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं जिसमें कि लिखा है, ये तो हमारे उत्तर हो गए। अगला प्रश्न कहता है कोष्ठक दत्ते शब्द, यानी कोष्ठक में दिए हुए शब्दों में तृतीया विभक्ति प्रयोज्य वाक्यानि पूर्यत। तृतीया विभक्ति का प्रयोज्य प्रयोग करके, ये ल्यप लकार होता है एक हमारे पास जो किसी भी धातु के अंत में जुड़ता है, और जब ल्यप जुड़ता है तो उसका ला का और पा का हो जाता है लोप, या उसमें जुड़ जाता है, या, या जुड़ने से उसमें कर और करके का अर्थ जुड़ जाता है। तो हमने कहा प्रयोग करके वाक्यानि पूर्यत, वाक्यों को पूर्ण कीजिए। कहा है छात्राः विद्यालयं गच्छन्ति, छात्र विद्यालय जाते हैं। अब क्या करना है, हमें तृतीया विभक्ति लगानी है, तो बस यान में हम तृतीया लगा देंगे, तो बस यान अकारांत शब्द बन रहा है, तो इसके हम चाहे फल जैसे बना लें, राम जैसे बना लें, एक ही बात है। आप कहोगे राम तो पुल्लिंग है और बस तो नपुंसकलिंग है, तो फल जैसे बनाओ। तो भाई फल के और राम के तृतीया से सप्तमी तक एक जैसे बनते हैं, तो राम रामेण बनना है, बालक बालकिन बनना है, तो फल फलेन बनना है, तो बस यान भी हमारा बन जाएगा बस यानेन। हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, बस या नीन, इन हम लगा देंगे, तृतीया विभक्ति लग जाएगी। अब ऐसे ही जनाः यात्रां कुर्वन्ति, लोग यात्रा करते हैं, किससे करते हैं, रेल यानेन। अब यहाँ पे फिर से लिख दीजिए रेल यानेन, ठीक है। अब आगे क्रीडनक, क्रीडनक किसको कहते हैं, खिलौने को। शिशु क्रीडति, शिशु खेलता है, किससे, क्रीडनक के द्वारा, खिलौने के द्वारा, तो हम कहेंगे क्रीडनकेन। ठीक है। शरीरम पृष्ठम भवति, पृष्ठम ना हो के पुष्टम हो जाएगा तो ज्यादा अपना सार्थक रूप हो जाएगा कि पुष्ट होता है, शरीर पुष्ट होता है, किससे होता है, व्यायाम के द्वारा। तो व्यायाम शब्द में भी हम तृतीया विभक्ति लगा देंगे, बन जाएगा व्यायामेन। ठीक है। आगे देखिए लिखा है नदी पारम गच्छामः, नदी पार वयम, हम नदी पार को जाएंगे या जा रहे हैं, क्योंकि जा रहे हैं जाएंगे की क्यों नहीं बात हमने पलट दी, क्योंकि भविष्य काल का सिया नहीं लगा हुआ था, लट लकार की बात हो रही थी, यानी अर्थात इसका अर्थ हुआ हम नदी पार जा रहे हैं या हम नदी पार जाते हैं, किसके द्वारा, नौका के द्वारा। अब नौका कैसी है, अकारांत है, ये सभी अकारांत थे इसलिए सब में इन इन लगा दिया, लेकिन वो आकारांत हो गई, बड़े आ की मात्रा से अंत है, तो इसका हम लता के अनुसार रूप बनाएंगे तो नौका बन जाएगी नौकया। ठीक है। अभी ये सभी हमने एक वचन में लिखे हैं, लेकिन अगर आपको इनको किससे करना है, बहुवचन में परिवर्तन करना है या द्विवचन में करना है, तो तृतीया के द्विवचन का आप प्रयोग कर लेंगे। बस यान इन बन जाएगा, बस अब बस यानाभ्याम और बस यानैः, इस प्रकार से आप रूप बना लेंगे। नौका के बनाएंगे नौकाभ्याम और नौका भी।
तो ये तृतीया विभक्ति के अनुसार आपके रूप हो जाते हैं, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे देखिए खिलौने को हमने यहाँ पे आप कहेंगे कि यहाँ पे तो आपने क्रीडनकेन लिखा है और क्रीडनकई ही यहाँ पे बन गया। क्यों? क्योंकि भाई हमने अभी क्या कहा कि आप इसको अपने अनुसार बहुवचन में भी बना सकते हैं, लेकिन तृतीया विभक्ति लगाना सीख लीजिए, ठीक है। चलिए तो अब अगले प्रश्न को देख लेते हैं। लिखा है रेखांकित पदम संशोध्य लिखत। अब आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे भी संशोध्यत यानी संशोध्य यानी संशोधित करके लिखना है, वही कर और करके का अर्थ इसमें जुड़ना है। यानी रेखांकित जो पद है रेखा से अंकित यानी चिन्हित किया गया है, रेखा लगा के जिसको अंकित किया गया है उस पद को आपको शुद्ध करके संशोधित करके आपको लिखना है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, एषः समुद्र तटः, यह समुद्र तट होता है। भव का धर, भव का अर्थ तो क्या होता है, होना, भवती यानी होता है, यह समुद्र तट होता है। पर्यटनम, पर्यटन को होता है यह समुद्र तट। अगर यहाँ पे पर्यटनम शब्द जो लिखा हुआ है, अगर इसको भाई माँ हलंत है तो को का अर्थ हम जोड़ेंगे, अर्थ क्या निकलेगा, यह समुद्र तट पर्यटन को होता है। तो पर्यटन को होना क्या सही है क्या? इसमें हम क्या सही विभक्ति लगा सकते हैं? इसको हम अगर पर्यटन लिख दें तो सही होगा क्या? पर्यटन के द्वारा होता है तो क्या सही होगा? अच्छा, अगर हम कहते हैं कि यह समुद्र तट पर्यटन के लिए है या होता है तो सही होगा, तो सही हो जाएगा। तो हम यहाँ पे क्या इसको शुद्ध करेंगे, हम इसमें विभक्ति का परिवर्तन करके देखेंगे क्या बनेंगे, यह समुद्र तट पर्यटनाय यानी पर्यटन के लिए होता है या यह समुद्र तट पर्यटन के लिए है, ठीक है। चलिए तो ये सही हो गया, चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हो गया। दीपकः भवति, दीपक होता है, किसके लिए होता है? दीपक प्रकाश होता है, बोले नहीं, दीपक प्रकाश के लिए होता है। तो यहाँ पर भी हम इसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करेंगे तो ये हमारा सही उत्तर बन जाएगा, दीपकः प्रकाशाय भवति। प्राचार्य छात्र को पारितोषक ये प्रदान करती हैं। अब आप कहेंगे हमें तो बिल्कुल सही वाक्य लग रहा है कि प्राचार्य जो हैं छात्र को पारितोषक प्रदान करती हैं, लेकिन यहाँ पे क्या गलती हुई है? उन्हें यहाँ गलती ये हुई है क्योंकि दानार्थे चतुर्थी हमने सूत्र पढ़ा है कि जहाँ पे दिया जा रहा हो दान, जिसको दिया जा रहा हो दान वो होता है संप्रदान, और संप्रदाने चतुर्थी, अर्थात प्रदान करने की बात छात्र को हो रही है तो छात्र संप्रदान दानार्थे चतुर्थी सूत्र से द्वितीय विभक्ति में नहीं बनेगा, चतुर्थी में बनेगा, तो छात्र छात्रम ना बन के बनाएगा छात्राय।
कि प्राचार्य छात्राय पारितोषकम यच्छति। सूर्यम नमः, तो यहाँ पर भी सूत्र बोले सूर्य को नमस्कार है, तो बोली तो सही है, पर लेकिन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि नमः स्वस्ति स्वधा अलम वषट योगे चतुर्थी सूत्र कहता है कि जहां पे नमः शब्द लिखा हुआ हो, स्वस्ति लिखा हुआ हो, स्वाहा हो, स्वधा लिखा हुआ हो, वषट हो, अलम हो, इन शब्दों के योग में इस शब्द में द्वितीया विभक्ति नहीं आती है, भले ही को का अर्थ निकल रहा हो। तो सूर्यम के स्थान पे हो जाएगा सूर्याय। ठीक है, ऐसे ही देखिए एक और चतुर्थी का सूत्र यहाँ पे बताता है कि बालकान आम्रम रोचते, बालकों को आम्रफल पसंद होता है। बालकान आम्रफलम रोचते, बालकों को आम्रफल पसंद होता है। तो क्या कौन सा सूत्र कहता है? रुच्यर्थे, को का अर्थ होते हुए रुच्यर्थे चतुर्थी, दानार्थे चतुर्थी, रुच्यर्थे चतुर्थी, नमः स्वस्ति स्वधा अलम वषट योगे चतुर्थी। ये सूत्र हमसे कहते हैं कि रुच धातु के योग में भी क्या आएगी? चतुर्थी विभक्ति आएगी। तो देखिए लगा क्या था इसमें? द्वितीय विभक्ति का बहुवचन था, तो हम चतुर्थी का भी इसमें बहुवचन ही लगाएंगे। तो बालकान शब्द जब चतुर्थी विभक्ति में जाएगा बहुवचन में रूप क्या बनता है? बालकाय, बालकाभ्याम, बालकेभ्यः। तो हम रूप बना देंगे बालकेभ्यः। ठीक है, इस प्रकार से ये आपके संशोधित होके लिख जाएंगे, क्योंकि हमें अर्थ देखना होता है कि कौन सी चीज़ क्यों गलत आई है। तो सूत्र हम इसीलिए जब आपको शुरुआत करवाई थी पाठ, तभी हमने सबसे पहले समझा दिए थे। ठीक है ना। तो चलिए ये सारे वीडियो इस तरह से हमारा, देखो ये तो हमने अभी बता ही दिए हैं, और इस तरह से अपना ये वीडियो हो जाता है कंप्लीट। टेस्ट पेपर हमने पूरा करवा दिया, और टेस्ट पेपर के साथ में हमारा केवल उद्देश्य ऐसा नहीं था कि केवल हम आपको उत्तर करवा दें और कह दें देखिए इसका ये उत्तर आ गया। हमें कारण भी बताना था कि ये उत्तर क्यों आ रहे हैं, क्यों इसका ये परिवर्तन हो रहा है। तो वो हमने आपको कोशिश की है कि सारी चीज़ें बता दें। और भी कोई डाउट लगे तो टेस्ट पेपर का जो कमेंट्स है उसमें आप बताइए, तो हम उस डाउट को सॉल्व करेंगे। हमारा हम कोशिश ही ये रहती है कि आपको कहीं समस्या नहीं रहे और रटने की जो प्रवृत्ति है वो ख़त्म हो जाए। कहीं पे भी नमः शब्द दिखे तो आप याद आ जाए कि मैम ने सूत्र बताया था कि नमः शब्द जहीं जहाँ कहीं पे होगा उसके आ, आगे वाला जो अक्षर है जिसको नमस्कार किया जा रहा होगा उसमें चतुर्थी लगानी है, रुच्यर्थे चतुर्थी लगानी है, यानी जिसको कोई चीज़ पसंद आ रही है तो रुच धातु के योग में उसमें चतुर्थी आएगी, दानार्थे में चतुर्थी आएगी। ये सूत्र हम बार बार बोलेंगे आपको याद हो जाएंगे, याद हो जाएंगे तो आपकी आप Sanskrit शुद्ध तरीके से समझ पाएंगे। यही हमारा उद्देश्य है। और अच्छा, हमारा Magnet Brains हिंदी चैनल भी शुरू हो चुका है, जिसमें कि हिंदी मीडियम वाले जो भी जितने भी बच्चे हों आपके आसपास उन्हें भी बताइए, जिससे वो भी हमारी पढ़ाई का लाभ ले सकें। देखिए अच्छे टीचर्स हैं, फ्री में एजुकेशन मिलती है, पैसे आपको देना नहीं है, सब्सक्राइब करने का कोई चार्ज नहीं लगना है, ऐप डाउनलोड कर सकते हैं आप फ्री में, आप वेबसाइट को यूज़ कर सकते हैं फ्री में, वहाँ पे रजिस्टर करना है, कुछ भी कीजिए, पूरा उपयोग कीजिए हमारे Magnet Brains चैनल का, बिल्कुल फ्री में, कोई पैसे नहीं देने हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अगले पार्ट के टेस्ट पेपर को सॉल्व करवाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।